प्रिष्णात्परंकिमपितत्वमः नजाने वन्दे मादर्यम्दिगाम् भगवतिल्वानी रमासे वितां कल्याणी कमनी अकल बलतिगाम् कैलाशनाथ प्रियाम् वेदाल्दाम् बद्वाद्यमान विववावं विद्वनमनो रजनिनिम् श्री जक्रांज दरत्न पीठनिलयाम् श्री राज राजे स्वड़े अतुलित बलतामम् एमशैलाब देहम् दनुजवन क्रशानन ग्यानिनाम् सकल गुण निधानन वानरानाम धेसं रगुपति प्रियवत्तं आत जातं नमाद् मासुरकन्ना वर्देः भक्त जनतेः माद्ये वासिनी नासो दी चतरे सजेशे नमा तूदिव्य प्रकाशिनी कंसये मर्दन मादुचंद्र बदनी तूराज राजेश्वरी दैने वैजय मातोहे भगवती ब्रंभांध की मंगलादी भूते ग्रम्हद विर्व्याई माहा पुरो विभू निरमाया शेते यदमुष पूरुष भूंते गुणान शोडश शोडश शात्मकर् शोलंक्रसेश्ट भगवान वचाचांसे में शोलंक्रसेश्ट भगवान वचाचांसे में बोले ब्रंभावन विहारी लाद की जेए आईए शर्व पढ़था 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 अपने मन वरवान को पवित्र करेंगे मेरो प्यारो नंद लाल की सोडी रादे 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 मेरो प्यारी रादे मेरो प्यारी रादे मेरो प्यारो नंद लाल की सोडी रादे मेरो प्यारो नंद लाल की सोडी रादे मेरो प्यारो नंद लाल की सोडी रादे कर दो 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 कर मिरी प्यारी रादे, की सोरी रादे, मिरी प्यारी रादे मिरी प्यारी रादे, की सोरी रादे मिरी रादे, की सोरी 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 रादे, की सो मन में हैं बसी बस जाय यह प्रियाना मैं तुम्हारा उचारा करू बिठला के तुम्हें मन मन्दिर में मन मोहिन रूप निहाद करू मेरो प्यारो नंते आदे की शोई आदे मन में रूप नंते आदे की शोई आदे लेम से गाए ताल से वातम दे उड़े आदे मन में रूप नंते आदे भरके द्रिग पात्र में प्रेम का जल् पदपंक जनीत्य पखार करू बन प्रेम पुजार तुम्हार प्रभू बन प्रेम पुजार तुम्हार प्रभू नित्यारति भव्य वुतार करू नित्यारति भव्य वुतार करू अर्णनेशा नित्यार के शोविर्आर जार तुम्हार तुम्हार का जाल प्याल की सोरी रात है, मेरी प्यारी रात है मेरी प्यारी रात है मेरी प्यारो नंदे दाले की सोरी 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 रात है मीरो प्यारो नंदे लाले की सोरी रादे मीरो प्यारो नंदे रादे की शोरी रादे मीरो प्यारो नंदे रादे की शोरी रादे पंदावन में मतराजी में रान बल्लबाव राण दल्लबाद सब्की प्यारियां हमारी प्यारियां रादे रादे जै जै श्री राद हुए पुलिवाल कष्ण भगवान की जै श्री मदभाग वत्महा पुरान की जै वेदप्यास भगवान की जै श्री सुगदीवजी महराज की जै संकर भगवान की जै जगदंबे मया की जै अनवाने महराज की जै नागराज भगवान की जै समस्त पित्र देवताओं की जै विप्र देवताओं की जै स्री केदार निरसंग भगवान की जै स्विस्तान देवताओं की जै सत्यसनातन धर्म की जै ओम नमह पारवती पतै हर हर महादी की जै जै श्री रादे जै जै श्री रादे जै जै श्री रादे श्या भूली द्वादिका धिश्की जै परंपिता परमीश्वरकारण तरुना वरुनाले पीताम वरधारि भगवान श्री बाल क्रिष्ण की वांगमी दिव्य प्रतिमूर्द अश्रादस पुराण विद्ध श्रीमद भागवत महापुराण जगत अधिश्टात्री जगतंबा भवानी के पावन चरण कमलो में नमन बंदन करते हुए बद्रमनलस्त आवाहित पूजत देवितागन पूज विप्रचरण एवं इस कथा के मनोरती परमादरणिया श्रीमती कमला देवी जी श्री गोविन सिंग पढ़ियार जी श्री राम सिंग पढ़ियार जी श्री हंस सिंग पढ़ियार जी श्री प्रदीप सिंग पढ़ियार जी श्री चंद्र सिंग पडियार्जी, श्री भाग सिंग पडियार्जी, श्री देवान सिंग पडियार्जी, श्री कुल्देव सिंग जी, श्री हेरा सिंग जी, श्री देरत सिंग, सूरज अमन, अनुराग दीपक्रिष्णा, श्री दीपा सिंग, श्री बिक्रम सिंग जी, श् स्री महेंदर सिंगी समस्त परिवार पडियार बंधुगन एवं समस्त सेनवार बंधुगन वग्राम सवागर के समस्त ग्राम वासीजन एवं अन्यत रस्तानों से बजारे आप सभी स्री हरी के प्रेमियों को इपावन हिर्दे में विराजमान प्रभो की उसे दिप्य जहांकी को व्यास किट से सरबठा मेरा प्रणाम जैश्री कृष्ट पुर्णियात्मा दिप्यात्मा स्वर्गे स्री कंसर सिंग जी के वार्सिक एगोदिश्ट उस्राद उपलक्षमें एवं समस्त पित्र उद्धार आर्थ इस परिवार के द्वारा यह दिप्य शंकल्ब जिसके हम चत्रत सत्र में प्रिवेश्ट कर रहे हैं भगवान की यह दिप्यकथा जिसको श्रवण करने से भगवान स्री हरी हरी हमारे हिर्दे में अवरुद्ध हो जाते हैं ऐसी दिप्यकथा ग्यान गंगा में मन से निमजन करें और हमारे सबी बंदो बंदो जो कुर्सियों पर बैठे हैं पीछे आप लोगों से निवेद रहे हैं यहां कुर्सी लगा जाएं इदर कुर्सी लगाएं और यहीं बढ़ जाएं अपने पनी कुर्सी लेकर आजो चतुर्त सत्र में हम आप सभी प्रिवेश कर रहे हैं तो श्रीमत भागवत के जो स्रिष्ट स्रोता हैं परिक्षित उनके जन्म कर्म के पावन प्रसंग से आज का सत्र प्रारंब करते हैं साथ दिन में मरने का श्राब लगा परिक्षित को एक संद का अपमान हुआ भूख और प्यास से व्याकुल होकर के अपमान किया एक बात तो सकते आप देखते ही हैं संसार में कि मनुश्य अपनी भूख और प्यास को मिटाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है भूख लगती है तो जब कुछ ने मिलता तो फिर चोरी भी करनी पड़ती है डाका भी डालना पड़ सकता है भूख के लिए किसी की हत्यावी कर सकते हैं लेकिन पांडवों का एक ऐसा वनसज जो गलती कभी पांडवों ने नहीं की अईसे गलती पांडवों के नाती परिक्षित ने आज करें भूख और प्यास से ब्याकुल होकर अपनी इंद्रियों को वश में नहीं रख पाए इसले एक ब्राह्मन का अभूमान कर दिया और श्राप लगा साथ दिन में मरने का इतिलंगित मर्यादं तक्षगाह सब्तमेहनी दंग्षयत इसम कुलांगारं जोदितों में ततत्रहं श्रिंगिरिशे ने श्राप दिया कि साथ में निन आकर के तक्षग सरब डसेगा और राजा कि अकाल मिलती हो जाएगा जब मरना ही है तो क्यों राज्य सत्ता को संभाले रखों अपनी मिलत्यों को सुधारूँगा जो अपमान मैंने किया है जो पाप करम किया है उसका प्राइश्चित करूँगा ऐसा विचार करके परिक्षत ने राज्य छोड़ा राज्य सी बस्तर उतारे केवल एक धोती पहनी है शरीर पर और हस्तनापुर से चले गंगाजी के किनारे सुक्रताल मुझफर नगर में पावन अस्तान हैं और वहाँ पर गंगाजी में स्नान किया स्नान करके गंगाजी के किनारे राजा परिक्षत बैठे हैं जिसने भी सुना कि राजा परिक्षत राजपाठ छोड़ करके चले आये हैं गंगाजी के दड़बर तो सभी लोग राजा के समीप पहुंचें हमारे राजा को श्राप लग गया है ऐसा धर्म संब्राठ कर्म योगी साथ दिन में मनने का श्राप लगा है बड़े बड़े संट महात्मा पहुंच गए शुक्रतालमा अत्रिरवसिष्टस्यवनस्च सरद्वान अरिष्टनेमी म्रिगुरंगी राष्च पारासरो गाधि सुतस्च शाकलो म्रिकंड पुत्रात्र जपिपलादा पारासरो गाधि सुतो धरामा उतत्य बाहो उतत्य इंद्रह प्रमदेद्ध बाहो पराशर व्यास अत्री वसिष्टस्च जवन गोतम सरद्वान ब्रगुरिशी बड़े-बड़े महात्मा पहुंच गए गंगाजी के वह तठपर अजारों के संख्या महात्माओं की वहां पर बन गई कहते हैं राजन हमें बड़ा दुख हो रहा है कि आपको श्राप लगा साथ दिन में मरने का रहा है राजा मुस्कुराई राजा परिक्षद ने सब को परणाम किया और कहा कि हे महात्माओं यह श्राप नहीं है यह तो उन रिशी का मुझे प्रसाद मिला है वर्दान मिला है उनकी किरपा हुई है मुझे पर उसी वर्दान के कारण उसी आशीरवाद के कारण तो आप जैसे स्रिश्ट संतों का मुझे दर्सन हो रहा है तो यह श्राप नहीं है यह तो वर्दान है यह किरपा है उनकी मुझे पर क्योंकि बिनोहरी किरपा मिला ही नहीं संता स्रेश्ट जनों की संगती हमें तब ही मिलती है जब भगवान की हम पर किरपा होती है इसलिए उन रिशी ने सुराप नहीं बल्कि मुझे आशीश दिया है किरपा मुझे पर की है बस मेरे मन में कुछ प्रस्ण है महात्माओं आप मुझे उन प्रस्णों का उतर दें समाधान करें क्या प्रस्ण है तो परिक्षत के प्रस्ण है महात्माओं को कह रहे है कि हे महात्माओं मरन धर्मा प्राणी का करतब्य क्या है जो मरण शील प्राणी है जिसने मरना ही है उसका करतब बे क्या है ये प्रस्ण सब के लिए की आमानो और दूसरा प्रस्ण कि जिसके पास केवल साथ ही दिन जीवन के शेश बचे हो उसे क्या करना चाहिए ये अपने लिए ये शीयों ने का साथ दिन में साथ दिन में तो कुछ भी नहीं हो सकता यदि नौ दिन भी मिलते तो कम से कम मा भगवती का यग्य करते नौ दिन तक नवाहन पाराईन करते मा भगवती की किरपा से हो सकता है आपको सदगती मिलती राजन ग्यारा दिन भी मिलते तो भगवान शिव का ये करते शिव के निमित कुछ धर्म कर्म करते लेकिन साथ दिन में राजा ने कहा कि मेरे पास तो केवल साथ ही दिन से सहे इन साथ दिनों को जो मुझे उन रिशी ने दिये हैं किरपा करके मैं प्राइश्चत करके अपने पापों से निवर्त होना चाहता हूँ अपने मिर्त्यों को सुधारना चाहता हूँ मैं घर से त्यारी करके आया हूँ कि जब जाना ही है तो पहले त्यारी कर लूँ और बात सही है कि देखो जब सबने जाना है तो हमें जाने से पहले तयारी अपने करने चाहिए कहीं यातरा पर जाते हैं न देश बिदेश दिल्ली, मुंबई जैसे दूरस अस्तानों में जाना होता है तो कई दिन पहले तयारी होने लगती है अपना बैग जोला तैयारी करने लगते हैं और यदि विदेशी की यात्रा पर जाना हो कहीं विदेश में तो कई मेहनों पहले से तैयारी होनी प्रारंब हो जाती है तो ध्यान देना जिस यात्रा पर हम सब को जाना है अंत्मी यात्रा जिस यात्रा पर हम सब को जाना है उस यात्रा की तैयारी हमें पहले से ही करनी चाहिए और पता तो है किसी को की मानों मैंने विदेश जाना है टिकट आएगा और तैयारी कुछ नहीं और दूसरे दिन ही टिकट पहुँच गया तो क्या करोगे हड़ बड़ा हाट होगी जल्द बाजी होगी कुछ सामान कहीं छोटेगा कुछ कहीं छोटेगा की भै अब तैयारी करो एक दो घंटे बचे हैं जाना है निकलना है तब कुछ नहीं होने वाले है इसलिए जीवन की जो सबसे लंबी यात्रा है अन्तिम यात्रा उस यात्रा की तैयारी पहले करनी चाहिए परिक्षट की तरह क्योंकि जाना समने है इस संसार में कोई भी ऐसा नहीं है कि जो यहीं रहेगा किसी का भी यह परमानिंग ठिकाना नहीं है परमानिंग ठिकाना यह किसी का नहीं है आप लोग इदर हो आजाओ आगे पिछे यहां नजरों में सब आगे आगे तो परमानिंग ठिकाना यहां किसी का नहीं है जाना समने है एक दिल और देखो जिस यात्रा पर जाना है उसका रिजर्वेशन भी हो रखाए इन ना सोचा मार टिकट नहीं बढ़िए टिकट बढ़िए बिलकुल मोहर लगी वेपर पहली लगी थे मोहर जया दना आई था इस संसार हो यहां एद दिन को टिकट से भाई कि जिजर्वेशन उन्हों पक्का तो जब जाना ही है तो पहले से तैयारी करूं क्योंकि जगत में कोई ना परमानेंड तेल चमेली चंदन सावन चाहे लगा लो सेंट जगत में कोई ना परमानेंड चाहे लाइब बय का सावन जिना नया चाहे कई भी तेल लगा चाहे सेंट लगा लेकिन कोई ना परमानें आवा गमन लगा दुनिया में आना जाना लगा होगा है आवा गमन लगा दुनिया में जगत है प्रेंट अंत समय में उड़ जाएंगे तेरे तंबू टेंट जगत में कोई ना परमानें हरिद्वार चाहे मतुरा काशी हरिद्वार चाहे मतुरा काशी घूमो दिल्ली कैंट मन में नाम प्रभू का राखो चाहे धोती पहनो या पैंट जगत में कोई ना परमानें चाहे धोती वाला हो चाहे पैंट वाला कोई भी एकनी वाहर रने जानी सबुन राष्ट पती या जनल करनल राष्ट पती या जनल करनल चाहे हो लेप्ति नेंट बड़े बड़े पदों पर भी रहने वाले चाहे राष्ट पती क्यों ना हो चाहे हो लेप्टी नेंट काल सभी को खा जाएगा लेडी जो हो या जेंट जगत में कोई ना परमानेंट इसले क्या करें जब परमानेंट लिन नहीं है यहां तो बोले सादु संत की संगत कर लो यह सक्ची गौर्मेंट लाल सिंग कहे इस दफ्तर से कभी न होना अप सेंट जगत में कोई ना परमानेंट यह भगवान की सरकार है यहां साथ दिनों तक भगवान की अदालत यह ओपिस बनाया हुआ है सहाव साथ दिनों तक अपिस लगा हुआ यहां भगवान की गौर्मेंट और साथ दिनों तक इस अपिस में कितने लोग हाजिरी लगाते हैं यह सब नोटिस हो रहा है खाते में लिखा जा रहा है कि साथ दिन तक यह ओपिस में कितने लोग गए और कौन-कौन गए कितने समय गए कितने दिन गए कितने टाइम गए कितने घंटे गए यह लिखा जा रहा है जब जाना ही है तो पहले क्यों न तयारी करूँ परिक्षत ने विचार किया कि राज्य सत्ता धन संपत्ती पुत्र इत्यादी सब मेरे कोई आज काम नहीं आ रहे है जान देना काम यदि आता है तो हमारे द्वारा लिया हुआ भगवान का नाम ही अंत में काम आता है अंत में क्या रहे हैं नाम सत्य है अपने आप को भी संसार को भी जब हम सजाते रहे और इस संसार में लिप्त रखे रहे लेकिन वह भी कुछ काम नहीं आया अंत में केवल सत्य वही बचता है भगवान का नाम से ले कहते हैं राम नाम सत्य है अपना शरीर भी काम नहीं आता है किसी सायर ने पंक्तियां लिखी कि सपने में अपनी मौत को करीब से देखा कफन में लिप्ते तन और जलते शरीर को देखा कफन में लिप्ते तन जलते अपने शरीर को देखा खड़े थे लोग हाथ बांधे कतार में कुछ थे परेशान, कुछ उदास थे पर कुछ छुपा रहे अपनी मुस्कान थे दूर खड़ा देख रहा था मैं ये सारा मंजर वानों आत्मा दूर से देख रही है अपने उस शरीर को जो मिर्त हो गया दूर खड़ा देख रहा था मैं ये सारा मंजर तभी किसी ने हाथ बढ़ा कर मेरा हाथ थाम लिया जब देखा उसका चहरा तो मैं बड़ा हैरान था हाथ थामने वाला कोई और नहीं मेरा भगवान था चहरे पर मुस्कान और नंगे पाउं था जब देखा मैंने उसकी तरफ जिग्यासा भरी नजरों से तो हंस कर बोला अरे तोने हर दिन दो घड़ी जपा मेरा नाम था तोने हर घड़ी हर दिन दो घड़ी जपा मेरा नाम था प्यारे आज उसका कर्ज चुकाने आया हूँ कभी कहता है कि रोदिया में अपनी वेवकूफियों पर रोदिया में अपनी वेवकूफियों पर तब यह सोच कर कि जिसको दो घड़ी जपा वो आज बचाने आया है और जिन में हर घड़ी रमा रहा वो आज जलाने आया है और जिसको दो घड़ी जपा वो आज बचाने आया है यही अंतर है संसार में परमात्मा के नाम में भया काम नहीं आता कुछ भी संसार बस परमात्मा ही और उनका नाम ही काम आता है संसार की संपत्ती के लिए आपस में लड़ते खगड़ते हैं लेकिन वह संपत्ती भी यहीं छूच जाती है गोमी भवन सब यहीं पड़ा रह जाता है साथ कुछ भी नहीं जाता यदि साथ कुछ जाता है तो हमारी जीवन में हमने भगवान का नाम कितना लिया है यही केवल जाता है इसलिए परिक्षित सोच करके और यमना गंगा जी के किनारे पहुँचे महात्मा जन परिक्षित के उन प्रस्टों का उत्तर नहीं दे पाए नारजी चले हैं अपने लोग से आकास मार्ग से आ रहे थे नारजी तो नारजी ने देखा कि जिस अस्तान पर परिक्षित बैठे हैं वहां से कुछ दूरी पर गंगा जी के किनारे रेती में एक महात्मा लेटे हैं मस्त मगन होकर के लेटे हैं अपनी मस्ती में पड़े हैं तो नारजी ने देखा नारजी आ गया उनके पास सोला वर्स की अवस्ता जैसे दिखते हैं कहा नारजी ने की महाराज आप मेरे संग चलो और परिक्षित को थोड़ा अपने ज्यान रूपी चक्षों से वह परिक्षित जो अंदकार में भटक रहा है भवसागर में गिरने वाला है उस पर ज्यान की दिब बिदृष्टी आप डालें ताकि उस परिक्षित का उद्धार हो जाए उन महात्मा ने कहा कि मुझे क्या मतलब परिक्षित कहीं भवसागर में गिरे चाही किसी कुईये में गिरे चाही कहीं पहाड में गिरे मुझे उससे कोई मतलब नहीं है भाई मैं तो अपने काम में मस्क हूँ मैं तो भगवान का नाम जप रहा हूँ मैं नहीं आउँगा नारजी ने देखा कि जोड़ वरस्ती करनी तो ठीक नहीं है तो कहा हाद जोड़ करके कि महराज आप से एक बात पूछू कुछ निवेदन करो नारजी कहते हैं कि महराज इस तरप एक अंधा बेक्ती खड़ा है बीच में कुवा है और सामनी की तरप से एक आँख वाला जो देखता है देख सकता है वह आ रहा है और इदर से अंधा बेक्ती जा रहा है बीच में एक कुवा है बहुत गया है जो देख नहीं सकता अंधा है उसे कैसे पता चलेगा कि बीच में कुवा भी है चलता रहेगा तो उसमें गिरने का भै है और सौबा भी कहें वो गिरेगा ही तो वह जो अंधा बेक्ती है वो कुवें में गिरने से कैसे बचेगा क्या सामने से जो देखने वाला आ रहा है नेत्रवान है उसका करतबे नहीं है कि उसको जा करके उसको बचाए उसका हाथ पकड़ करके और कुवें से दूर ले जा करके उसो किसी अच्छे मार्ग पर लगा दे जो देख सकता है उसका तो करतब है न मात्मा बोले नारग जी को बोले हाँ बिल्कुल जो देख नहीं सकता है उसको गिरने से बचाने का करतब्य उस नेत्रवाले का है जो देख सकता है उसका हाथ पकड़े उसको किना रेकर देखाए नारग जी कहते हैं तो महराज मैं यही तो कहना चाता हूँ परिक्षित भवसागर रूपी कुई में गिरने वाला है डूमने वाला है आपके पास ग्यान चक्षो हैं ग्यान रूपी नेत्र हैं आप चलें और उस परिक्षित को भवसागर में गिरने से आप बचाएंगे उसका हाथ पकड़े नारजी की बच्षित सुन करके और वह महात्मा जो सोला वर्स के जैसे दिखते हैं वहां से चले और जहां पर परिक्षित बैठे हैं परिक्षित के सामने संत महात्माओं की हजारों की संख्या में बड़ी भारी सबहा बैठी है इतने में वही महात्मा आए कितत्रा भवत भगवान व्यास पुत्रु यद्रे छया अगामट मानून पेक्षः आलक्षलिंगो निजलाव तुष्टू ब्लतस्यवाले नवधू तवेशः वहां पर अचानक सहसा प्रगट हुए तत्र अभवद वहां प्रगट हुए कौन बले मानो भगवान ही किस रूप में व्यास पत्र शुगदेव के रूप में अब देखो शुगदेव जी को कोई पहचानता नहीं था केवल उनके पिता व्यास जी जानते थे और व्यास जी उस सभा में बैठे हैं जैसे ही सामने से आये है महात्मा तो संतों की सारी सभा खड़ी हो गई और शुगदेव जी का आदर सत्कार किया बूली शुगदेव जी महराज की जे हर हर महादे तंद्वयस्त वरसं सुकुमार पाद करोर वाहं सकबूल गात्रं चारवी यता छोन सतुल्यकर्ण सुब्रवान नमकंब सुजात कंधं कितने बर्स के दिखते हैं लिखा है द्वयस्त द्वी और आठ तो द्वी और आठ कितना होता है दस लेकिन यहां पर उसका अर्थ दस भी नहीं है दो और आठ लिखो कितना बनता है 28 लेकिन 28 भी इसका अर्थ नहीं है दो बार आठ आठ लिखो कितना बनता है अठासी लेकिन 88 भी अर्थ नहीं है तम द्वयस्त वर्सम द्वी आठ का मतलब है कि आठ को दो बार गुना करो आठ और आठ सोला सोला वर्स की सुकुमार अवस्ता जैसे दिखते हैं तो बोले सीधा लिख देते हैं सोड़स वर्स यह दूई आठ क्यों लिखा वो इसलिए लिखा कि हो सकता है सोला वर्स की अवस्ता में शरीर में मन में कामादी दोश को बन हो जाएं लेकिन शुकदेव के मन में तो कामादी दोश रही तहिं कोई कामादी दोश नहीं है वैसे लगते हैं जैसे आठ वर्स का बालक हो इतने निर्विकारी हैं इसलिए कहा कि दुयाठ दुयस्त वर्सम सुन्दर चरण है इनके कोमल चरण निगोड जप्रूं प्रतुतुंग बक्ष समावतना भिवलिवलगुदरंच दिगंवरं बक्त्रविकिर्णकेशं प्रलंबबाहुं समरूतमाभं दिगंबर है शरीर पर कोई वस्तर नहीं है केवल एक लंगूटी धारन करते हैं कोपीन पहनते हैं विकीर्णकेशं बिख्रे हुए बाल कैसे दिखते हैं श्यामम जैसा श्यामसंदर का वर्ण है श्यामम सदा पीच्यवयोंग लक्षमया इस्त्रीनामनो ग्यंग्रुचिरस्मितेन प्रत्युत्थितास्ते मुनयस्वासनेप्या तलक्षनक्या अपिगूढवद्चसम् चार असलोक यहां पर सुक्रेव जी के बारे में लिखें श्यामसरी श्यामवर्ण के है मनोहर मुस्कान है अतुल्य तेज है व्यासनन शुकदेव व्यासकुत्र कल आपने तोते की कथा सुनी यह वही शुक है लेकिन यहां पर एक बात विचार नहीं है शुकुदेव जी के बारे में अन्य पुराणों में कई कथाई आती है श्रीमत देवी भागवत कहती है कि शुकुदेव जी का विवावी हुआ जबकि भागवत में उन्हें परम बहरागी दोला गया और महाभारत में कथा आती है कि शुकुदेव जी का विवावी हुआ पांडवों के द्वारा उनका अंतिम संस्कार किया गया सोच जरा जब पांडवों ने अंतिम संस्कार कर दिया तो पांडवों के नाती जो परिक्षत हैं उनको कथा सुनाने कोन आए इसके लिए इसकंद पुराण एक प्रमान देता है इसकंद पुराण में लिखा है कि यह जो शुकदेव है यह शुकदेव रूप में कौन आये है कि नंद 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 रूपस तू स्रीशुको भगवान रिशिष रूपस तू स्रीमद भाग वतम तुप्यां शावए स्यत्यसंसयं यह जो शुकदेव है यह साक्षात नंद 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 स्रीकृष्ण ही शुकदेव रूप में आये क्यों आये बोले जब परिक्षत जोटे थे कथा सुनने कहीं गए थे सुकदेव जी कथा सुना रहे थे तो परिक्षत ने थोड़ा बहुत कथाईं सुनी अधिक नहीं सुन पाए तो उस कथा की प्यास को पूरा करने के लिए उस कथा की जो पिपासा है उस तृष्णा को पूरण करने के लिए आज भगवान ही सुन्देव रूप में आ गए है क्रेडा सुको स्री प्रशभानु जाया पवित्र चंचू प्रिय चुंबनेन एकांत को नन्य रहाश्य पाठे निकुंज प्रासाद सदा ही राश्य इसलिए दाधाजी की प्रिय शुक के रोप में नंदनन स्री कृष्ण ही मानो आये है और आज परिक्षत की उस प्यास को पूर्ण करने के लिए मिटाने के लिए जैसे ही सभी महात्वाओं ने सुग्रेव जी का दर्शन किया खुबा दर्सतकार किया और लिखा है महासने सोप विवेश पूजिता उच आसन पर बिखाया और आसन पर बिखा करके परिक्षत ने अपना प्रशन निवेदित किया गौदोहन माक्वर समय एक अस्तान पर रहने वाले शुक्रेव परिक्षत के प्रशन को सुन करके इतने मगन हो गए कि साथ दिन तक बैठ गए एक अस्तान पर क्या प्रशन किया अताह प्रिच्छा में संसिद्धिम् योगी नाम परमं गुरुम् पुरुशत सेह यतिकार्यम् रियमानस्य सरवथा ए गुरुदेव मरण धर्मा प्राणी का करतब्य क्या है मरण सीद्धिम् प्राणी को क्या करना चाहिए इतना संदर जब प्रशन किया तो शुक्रेव जी बड़े प्रशन हो गए प्रशन ही ऐसा था जो अपने लिए नहीं था बलकि सब के लिए था प्रशन जो करता है वह भी धन्य हो जाएगा उद्धार उसका हो जाएगा जो हो उत्तर देगा उसका भी उद्धार हो जाएगा और साथ में जो निकट बैठा है जो श्रवन करेगा उसका भी उद्धार करने वाला ऐसा प्रशन जब किया तो शुक्रेव जी प्रसन हो गए और सीधे उत्तर देने लगे दुतियसकंद के प्रारंब में वरियाने सते प्रशन हो ग्रतो लोग हितं रप आग्म विच्सम्मताह पुंसां स्रोत अभ्यात शुयप्परह ए रायन बड़ा सुन्दर प्रस्न किया है एसते प्रस्नह वरियान यानि स्रेश्ट प्रस्न किया है राजन भगवान का नाम भगवान की भगदी मनस्य का कल्यान करती है और राजन तुम्हें तो साथ दिन मिले हैं भगवान का भजन करने के लिए भगवान का नाम जपने के लिए साथ दिन मिले हैं एक खटवांग नाम के राजा हुए उन राजा ने तो एक ही मुहुर्त में भगवान का ज्यान करके, भगवान की भक्ति करके अपने आपको पार कर लिया था, अपने आपका उधार कर लिया था केवल दो गड़ी, एक मुहुर्त में दो गड़ी होती है दो गड़ी में 48 मिनट होते हैं तो केवल 48 मिनट में ही भगवान का ध्यान करने से वहारा राजा खटवांग मुक्त हो गए तो राजन तुम्हें तो एक सप्ताह मिला है इसलिए तुम्हारा कल्यान होना तो निश्चित है तस्मात भारत सरवात्मा भगवान इश्वरो हरे स्रोतव्यकेर्थितव्यस्यस्मरतव्यस्रेच्षताप्भया मनश्य यदि कल्यान चाहे तो भगवान की कथा सुने मनश्य यदि कल्यान चाहे तो भगवान की नाम का किर्टन करें भगवान की लीलाओं का इस्मरन करें ये जो बच्चा बैठा है आगे इसको हड़ाओ यहां से या तो फोन हटाओ इसका एक आदमी पीछे खड़ा करो किसी को कि पीछे जितने बच्चे उनको पीछे वाले चोग में भेज़ेगी अगर यह गड़वड होगी तो देखो साम को छे बज़ेगी जितने बच्चे आगे बैठें अगर ने सोर करेंगे उनको पीछे विठाऊंगा मैं या तो आप लोग जो पास में बैठे हो इनको चुप रखो यह तो एक एक करके उठाऊंगा यहां और इदर से रास्ता छोड़ो आने वालों के लिए इदर से रास्ता छोड़के रखो हरके से इदर आगे खिसको उदर वाले उदर खिसके और बीच में रास्ता छोड़ो जो आ रहा है और आगे जो लोग बैठें बिशेश करेंगे वो ध्यान रखना बातें नहीं होनी चाहिए क्योंकि देखो यहां यह सारी चीज रिकॉर्ड हो रही है केवल महीं नहीं सुरूंगा सारी सुनेंगे जितने भी वहां देख रहे हैं देश देश से प्रेम से बोले शामसंदर भगवान कीजे हर हर महादे निद्रयाहियते नक्तंब्यवयाएन चवावयः दिवाचार थे हया राजन्जन कोटुमप भरणे नवावः शुकदेव जी कहते हैं कि हे राजन जीवन में कल्यान करना है तो सरदापूरवग भगवान की कथा सरवन करो कपट छोड़ करके भगवान के नाम का कीर्दन करो और मन से दत्चित हो करके भगवान का इस्मरन करो क्योंकि यदि हम अपनी आयो को गिनेंगे सौबर्स की आयो भी यदि मिल जाए तो वह आयो भी कम पड़ जाती है आधा दिन और आधा रात्री होता है ना बारा घंडे का दिन बारा की रात्री तो सौ का आधा करो क्योंकि आधा समय तो रात में ही वितीत हो गया तो सौ वर्स का आधा कितना हुआ पचास पचास वर्स के दिन हमारे पास हो अगर सौ की आयो हो की तो और पचास में से पचीस वर्स तो बच्पन में विद्या अध्यन में खेल बूद में निकल जाते हैं पचास में से पचीस गए कितने बचे हैं पचीस वर्स बचे पचीस वर्स में विवावी होना है ग्रेश्त धर्म भी निभाना है नौकरी भी करनी है परिवार को पालना भी है नाती पोते भी होंगे उनका विवावी देखना है क्या होगा पचीस में क्या बचा फिर फिर कुछ भी निद्रया हियते नक्तम रात्री सोने में गई दिन गया कुटुम्ब भरने नवा सारी आयू बीद जाती है हासिल कुछ भी नहीं किया इसले राजन ये जो काम नामनाई है इन कामनाऊं को मत मिटाओ बलकि अपनी कामनाऊं को भगवान की ओर लगाएं आप सोचेंगे के हम भगवान का नाम तब जपेंगे था सुनने तब जाएंगे जब हम थोड़ा फिरी होंगे है ना है थोड़ा थाइम हमने मिल दू तब हम जो ला थाइम कभी ने मिल आज कल तो महरा थाइम की कमी समय की कमी होई है जए भी पूछाओ बोलो हम थाइम ने सब कुछ चंदी लेगें टैम ने किले निवाई टैम है इतना इतना विज्ञान को युक चलनो और फिर भी टैम ने वह तैम भी लोग समय निकाल देन था वह समय भी समय मिल तो कवरी जब रूपिक पाणी में दुरून लून लून पढ़तू थाल भी है दुर बिटी जाये को माटो विलोन पढ़तू गढको लेपन भी करनी पर तो लिपाई भी करनी पर तो कप्ड़ों धोन भी जानू पढ़तो दुर जानू परतो फिर भी समय मिल देन था लेकिन आज कल है लिपाई की भी जरूत नहीं गोदो सिमेंट पिलकल कलस्तर थर्स टाइल लगी पत्थर लगयों लिपाई के विजरुतनी लाखरों जाना के विजरुतनी साहब अब तो गैसा आया सिलेंडर घर-घर और मोदी जिंद्र जबर्दस्ति ले जाओ थिरी मेरी कि अपने आप दोली अपने आप निचोड़ी सुखाली भी लेकिन फिर भी मनुष्य बोनों कि हम मां टाइम नहीं है बताओ का गयों टाइम टाइम वही है जिन भी वही है रात्री भी वही है बस हमने स्वयम को परिस्थिती में धाल दिया है आलसी बन गए है इसी कारण समय नहीं है बस सोचते हैं कि जब हम फिरी होंगे तब हम भगवान का भजन करेंगे तब कथा करेंगे तब पूजा पाथ करेंगे ये जो फिरी होने का मतलब है न ये जो कामनाएं है आपकी ये कामनाएं कभी मिठती नहीं है इच्छाएं कभी मिठती नहीं है रावन के कितने सिर थे तो दस सिर का मतलब सिर क्या है इच्छाएं विचाएं रावन के सिर यानि अनेकों इच्छाएं राम जी ने बान फेका एक सिर गया जैसे एक सिर गया तो इतने में फिर दूसरा लग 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 इच्छाएं को गवान भी नहीं मिटा सकते इच्छाएं कभी मिट नहीं सकती या जो जु चाहा है ये जो इच्छाएं है जाहा披ेसों से आनो में आती रही चाहा पैसों से आनों में आती रही चाहा आनों से रुपया बनाती रही चाहा रुपयों से नोट भुनाती रही और चाहा नोटों से कोठी चुनाती रही चाहा नोटों से कोठी चुनाती रही चाहा कोठी में मोटर मंगाती रही गाड़ी चाहा कोठी में मोटर मंगाती रही चाहा मोटर से गड़ी से चाहा मोटर से होटल में जाती रही और चाहा होटल में बोतल खुलाती रही चाहा क्या-क्या न करती कराती रही चाहा पाली जिनोंने वे पीले हुए और चाहा छोडी जिनोंने वे रसीले हुए चाह जर से लगी जी जरा हो गया और चाह हर से लगी तो जी हरा हो गया इसलिए चाह हमको उनकी हरदम चाहिए और अगर वो हमें चाहे तो फिर हमें क्या चाहिए घर नहीं त्यागना है, मकान नहीं त्यागना है, परिवार नहीं त्यागना है आपने बस ध्यान इतना रखो कि ग्रस्ते में रहते होए, भगवान का नाम मुख से निकलता रहे उसकी याद आती रहे, तो भी ग्रस्त जीवन सबसे स्रेश्ट जीवन है साहब काम करते रहो नाम जबते रहो जब रोटे बढ़ना ना किचन माँ अब कीचन इव जैसी वहीग पहले तो रस हो यह उन थे जैमा रस ही रस हो उन तो आहा मिठास अब किच किच चोविस गंदा चामने तो कीचन बढ़िग जब रोटी बनाते हो साग सबजी धाल इत्यादी बनाते हो तो भगवान का नाम लिया करो तो वह प्रसाद बन जाएगा जल को भी ब्रहमन लोग मंद्रित करते हैं और उस जल को आपको पिलाते हैं जल में सामर्थ नहीं है पवित्र करने की लेकिन जब जल को भगवान के नाम से मंत्रत किया जाता है अपवित्रहा पवित्रोवा सरवा वस्थाम गतो पिवा यहा समरेत पुंडरी काक्षम सबाईया बेंतरह सुची जल को जब भगवान के नाम से मंत्रत करते हैं तो जल पव करने की तागत है इसलिए जब हगवान का नाम आप भोजन बनाते समय भी लोगे तो वहाँ प्रसाद बने जाएगा और प्रसाद बनेगा प्रसाद को ग्रहन करेंगे घर के सभी लोग तो बुद्धी शुद्ध होगे लेकिन जब रोटे बनों देबार पड़ो स्यानी की चुई यखा की गादी वक्खा की गादी तब वोनी तब घरम भी गादी गादी कि लेकी बनों देबार वोई सोच दो इसलिए ये नहीं कोई कहता कि हम ग्रश्ती छोड़ें प्यागें और चलो भगवान का भजन करना ही नहीं ग्रश्त घरम में रहे करके काम करते रहो नाम जबते रहो अपनी इंद्रियों को भगवान की तरफ लगा दें जो हमारी इंद्रियां है न जीव बड़ा मीठा स्वादिश्ट भोजन चाती है जीव तें बड़ू स्वादिश्ट लगदू हाँ कि जली भी मिल जाओ खाना तें पकोड़ी मिल जाओ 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 जली भी खायारे को गरबड़ तो ये जो इंद्रियां है ये जब भागती है विश्वयों की ओर तो कहा गया है कि उनको वहां से हटा करके और भगवान की तरफ हम लगा दें तो तब वो इच्छाएं भी नहीं मिटेगी और उन्हीं इच्छाओं के कारण हमारे शरीर का भी साफल्ले हमें प्राप्त होगा इसलिए मन से भगवान का ध्यान करते होए क्योंकि ये सारा जो जीवन है खाने पीने सोने में बितीत हो जाएगा सोते सोते ही निकले गई सारी जिन्दगी सोते ही निकले गई सारी जिन्दगी सोते ही निकल गई सारी जिन्दगी सारी जिन्दगी सोते नी कर ले गए खाना पीना सोना दोना इन सब में जीर नी बीत गया है इसले थोड़ा तो साथ जिन्दगी सब्द कर लो इसले वनिवर्ट यह जीवन यूहीं वीत जाएगा सोने में यह जीवन ना भीते हमारा खाने पेने में ही केवल ना भीते इसले रहिया जो जन्म में जन्म से पूर्व गर्व में वादा किया था प्रमात्मा ने उसको लिभाए जन्म लेत ही इस धरती पर तोने रुदन मचाया जन्म लेत ही इस धरती पर तोने रुदन मचाया आँखें बीना खुलने पाए खूब खूब चिलाया आँखें बीना खुलने पाए खूब खूब चिलाया रोते ही कर दे गए सारी जिन्दगी रोते ही कर दे गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही कर दे गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही दे करने कई इसरे च्रेवन ऐसे ना मिते जिरा प्रेम से हाथ उठाओ सब किछे वाले ले खेल कूद में बचपन बीता योवन था बोराया खेल कूद में बचपन बीता योवन था बोराया धर्म कर्म का मर्म न जाना विसे भोग लिपताया धर्म कर्म का मर्म न जाना विसे भोग लिपताया भोगों भोगों मीनी कह दे गए सारी जिंदगी सोते सोते ही नी कह दे गए सारी जिंदगी सोते सोते ही नी कह दे गए सारी जिंदगी सोते ही जिंदगी जवाने के बाद क्या आता है? और जैसे ही बुड़ापा आता है तो ये शरीर रोगों का घर बन जाता है पहले तो हम अपना घर बनाने में रगे रहते हैं पूरी जवानी लेकिन जैसे बुड़ापा आता है तो आपके सरीर को ही रोग अपना घर बनाना चालू कर देते हैं धीरे धीरे बड़े बुड़ापा दगमग डोले काया धीरे धीरे बड़े बुड़ापा दगमग डोले काया सरीर डोलने लगता है पहर कापने लगते हैं हाथ कापने लगते हैं शिर हिलने लगता है दांत निकल जाते हैं कुछ भी शरीर में रहता हैं केवल शरीर में रहता है तो रोग बीमारी इसलिए सावरावराण धीरे धीरे बड़े बुड़ापा दगमग डोले काया जो सब के सब रोगोने देखो तेरा खूब जमाया सब के सब रोगोने देखो तेरा खूब जमाया सब के सब रोगोने देखो तेरा खूब जमाया रोगों में नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सारी जिन्दगी निकल गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी सोते ही नी कर ले गए सारी जिन्दगी बोलिये शाम सुंदर भगवान कीजे श्री मलभागवत महापुरान कीजे हर हर महादी इसलिए काम नाम नाइं कभी मिठती नहीं काम नाओं को हमें भगवान की उल लगाएब सुकदेव जी कह रहे हैं राजन सुनो स्वांस स्वांस पर हरिभज व्रथा स्वांस मत खोए ना जाने या स्वांस की आवन हो या न हो ना जाने ये सांसे कब बंद हो जाए इसलिए जब तक सांसें हैं उन सांसों पर भगवान का भजन करो परिक्षत ने कहा कि गुरुदेव कैसे भजन करें कैसे ध्यान करें क्योंकि ध्यान तो लगता ही नहीं है मन तो लगता ही नहीं है तो मन को संयमत करने के लिए चार साधन बताए यहां पर शुक देव लिए ने जित आसनों जित स्वासों जित संगों जित इंद्रिया स्थोले भगवतों रूपे मनाह संधार एधिया पहले आसन को जीतो यानि पहले बैठना शीखो जब बंदरों की तरह उचल गुद करते रहेंगे तो कोई ध्यान नहीं लगेगा पिशले आसन को जीतो जित स्वासों फिर सांसों को जीतो सांसों को जीतने का मतलब है प्राणायाम करें पोरख कुंभग रेचक प्राणायाम की बिदी है अश्टांग योग है हमारे हाँ यम नियम आसन प्राणायाम प्रत्याहार ध्यान धारना समाधी अश्टांग योग हैं और अब तो योग का परचार इतना हो गया आज करूँ क्योंकि कोई लोग तो काम करते है नहीं शरीर फिर निकमा बन गया है तो फिर खाना कैसे पचेगा योग का इतना परचार योग से अओ शरीर भी सवस्त रहेगा मन भी सवस्त रहे गा ये था संग को जीतो संग अच्छा होगा संग अच्छा होगा तो रंग भी अच्छा चलेगा कि शंग बुरा होगा तो रंग भी बुरा ज़ा ज़ा है कथा सुन्ने आए तब तक परोसा नागे अले करती करता सुनी जल जब इन संग हो लो तो रंग चाड़ी रंग चाड़ी तो फिर तब इसले संग अच्छा हो जित संग दो चोथा है साधन जितेंद्रिय अपनी इंद्रियों को जीतें यानि हमारी जो पंच कर्मिंद्रिय पंच ग्यान इंद्रिय हैं इसे भगवान के उले जाएं यदि जीव चाहे कि ना ना हमें स्वाधिश्च भोजन करना है तो थोड़ा को थोड़ा और नाम जबते हैं एक बार और नाम लेते हैं एक बजन और कर देते हैं तब खाएंगे ऐसा रोकते रहेंगे तो धेरे-धेरे संयमित हो जाएंगे इंद्रियां भी जब इंद्रियां संयमित होगी आसन लगेगा सांसों को जीतेंगे संग को जीतेंगे तब मन संगे में तो होगा और मन जब संगे में तो होगा कंट्रोल होगा तो तब ध्यान लगेगा क्योंकि देखो जैसे रथ होता है ना रथ रथ में गोड़े रथ को खीशते हैं बीच में रसी होती है ऐसे ही हमारा शरीर है ये रथ है इसमें इंद्रियां हैं दस इंद्रियां ये गोड़े हैं यानि इंद्रियां दोड़ती हैं और जहां इंद्रियां चाहेगी वहाँ इस शरीर को ले जाएंगी पीच में मन फसा हुआ है दसी की तरह गोड़े दोड़ेंगे तो गथ भी जाएगा इंद्रियों ने कहा जीव ने चाहा हमें तो आज महाराद बढ़िया सुन्दर पक्वान खाना है अहाँ चाओ में खाने थी चल में खाल चले जीव ने चाहा चल कर कौन गए? पैर खाया किसने? मुखने त्रिप्त कौन हुआ? पेट अब देखू जिसने खाया वो त्रिप्त नहीं हुई जीव जिसने चखा और जो पैर चल कर गए गए उसने भी नहीं खाया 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 मुखने मुख में भी नहीं रहा गया पेट में त्रिप्त पेट भी नहीं हुआ त्रिप्त मन हो गया अच्छा आज तो बड़िया चौमिन बढ़ी थी ये इंद्रियां भी बड़ी चालाग हैं इंद्रियां जो चाहती हैं उसे ग्रण कर लेती हैं लेकिन भुगतना दूसरे को पड़ता है सुनों अगर ज्यादा भी खयाली काची पाकी चौमिन लगी तो बड़िया खांदीवाद पेट बड़िया पेटरी दर्द तब खाई पेड़े के दवेड़े अब देखा खाई जीवन दर्द कहीने वे पेटरी आंशु का कविट्याई आंखों बता आंखों क्या दोस्तों है एक अदमी जा रहा था आम का बागी चात्तॉ आम के बागी के निकट से लो कर जा रहा है आउसकी नजर पड़ि कहां आम पर बागीन बड़िया संथरा आम पके हुए ऊ-।-पेट इसने देखा यां से सुनों स्रहागो नेत्रों नेदेखा आँखोने देखा जीव को इच्छा हुई की खाने दो थे बड़े मीठे होंगे इच्छा हुई जीव की चखने की ठीक है तोड़ते हैं पेड़े के पास पहुँचा कौन लेकर गए उसको पैर चल करके गए पैर पैर चल करके पहुँच गए आम तक अब तोड़ा किसने? हाथों ने हाथों ने तोड़ा तोड़ तोड़े और जैसे हाथों ने तोड़ा तो आम को खाया खाया किसने? मुख ने जीव को बड़ा स्वाज लगा अहा बड़े सुदर रसीले आम हैं बड़े मीठे हैं अब जैसे ही खाने लगा आधाई आम खाये थो इतना मौँच अब मालिक ये को बगी चुथो अब देखो सोचो जरा आख ने देखा इच्छा हुई जीव को खाने की चखने की चल करके गए पैर हाथों ने तोड़ा मुख ने खाया गया पेट में और डंडे कहां पड़े अब जब डंडे पड़े तो आशू निकले दोने लगा अब सोचो आशू कहां से आए आंखों से सबसे पहले देखा किस ने था आंखों ने आई आशू जब देखी खांकों किसी ने देखा किसी ने खाया गया कहीं आम किसी ने चकहा और डंडे किसी को पड़े पालतों में इसलिए इंद्रिया किस शरीर को भटकाती हैं दे जाती हैं देखना इंद्रियों के उनगोडे भगे रात दिन इन पर संयम के कोड़े पड़े इसलिए ये इंद्रियों के जो इंद्रियां रूपी जो घोड़े हैं हमारे शरीर में ये जादा नहीं भागने चाहिए घोड़े कंट्रोल होते हैं लाठी से तो लाठी क्या है बोले भगवान का नाम भगवान की कथा भगवान का स और चलो आपने मन की सुनी और चार घंदे यहां बैठने के लिए तो कम से कम आपकी इंद्रियां, मनो बिर्ति यहां तो लगी आपकी सत्संग में भगवान की उर मुड़ गई, पनीर खान ले गई एक बार तालियां बजाओ अपने लिए इतना देर इतना देर इतना देर शरीरते आराम की मनो बिर्ति हमारी इंद्रियां भगवान की उर मुड़ गई ऐसे ही काम नाएं हमारी कंट्रोल होगी मिटेगी नहीं ए राजन जब मन संयमित होगा तो भगवान का ध्यान करो कैसे सुरूप अस्थूले भगवतो रूपे मनह संधार एधियां दो रूप है भगवान के एग अस्थूल और दूसरा सूच्छू अज़ा सुनो अस्थूल रूप है ये समस्थ सिर्ष्टी समस्थ संसार ये अस्थूल सुरूप है भगवान का कणकण में भगवान है इसलिए कणकण में यदि कोई भगवान को देखे ऐसी दृष्टी से तो वहां अस्थूल रूप है उसका दरसन करें और यदि उसमें न देख सकें तो दूसरा है सोक्षम रूप यानि भगवान की तस्वीर भगवान की मूर्ती भागवत का स्वरूप ये सोक्षम रूप है ऐसे भगवान का ध्यान करो अस्थूल है प्रमात्मा सारे संसार में हरी ब्यापक सर वत्र समाना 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 प्रेम ते प्रगट होई मैं जाना प्रेम ते प्रगट होई मैं जाना प्रेम ते प्रगट होई मैं जाना झाल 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 प्रेम्त प्रगत होई मैं जाना प्रेम्त प्रगत होई मैं जाना प्रेम्त प्रगत होई मैं जाना हरआ प्रेम्त प्रेम्त प्रगत होई मैं जाना प्रेम के बल पर वह प्रगट होता है, इसलिए वह सूक्ष्म रूप है। वह अस्थूल रूप इतना विसाल है भगवान का, सुकदेब जी कह रहे हैं। जो विराट रूप है न, कितना विराट है जरा सुनो। पाताल मेतस्य ही पाद मूलं, पठन दे पाल्षुनर प्रबदेर सातलं। महातलं विश्वस्र जोत गुल्फों, तलातलं वै पुरुशस्य जंगे। चोदह लोग हैं, चोदह भुवन हैं, यह है भूर लोग। सुनो, पिर्थवी, भूर लोग। यहां से उपर छे और हैं। भूर लोग, भुवर लोग, स्वर लोग, महा लोग, जन लोग, तप लोग, सत्य लोग। और यहां से नीचे साथ हैं। तल अतल बितल सुतल तलातल रसातल पाताल। साथ नीचे साथ उपर, 14 तो वह जो विराठ पुरुष है, जो स्थूल रूप है भगवान का, तो पाताल में तस्त्य हिपाद मूलं। भगवान के चर्णों में पाताल है। और भगवान के मस्तकपर ब्रम्म लोग है, सत्य लोग है। कितना बड़ा विशाल शरीर होगा, जिसमें 14 लोग समादे। ऐसे वो परमात्मा कणकण में रहने वाले प्रगट होते हैं, तो भक्त के बलपर, अपनी भक्त के बलपर, अपने कीर्तन के बलपर, तो अब यहां सुगदेवजी प्रणाम कर रहे हैं उस रूप को। यतकेरतनःं तस्मर्णःं यदिछणःं यच्ष्रवणःं यदरहन लोग स्यसत्यो बिदनोति कल्मशंः, तसमैं शुभत्र स्रवसे नमू नमः। जिन प्रमात्मा के केड़तन करने से, श्मरन करने से, कथा का श्रवन करने से, विदुनोति कलमसं सबस्त पापों का वह प्रभु नाश कर देते हैं, ऐसे कल्यानकारी प्रभु को हम सब परणाम करते हैं। परिक्षित ने प्रश्न किया कि परमात्मा सिरिष्टी की रचना कैसे करते हैं। जिस परमात्मा की भीतर साड़ा संसार समाया है, वो परमात्मा इस संसार की रचना करते कैसे हैं। तब सुकुदेव जी कह रहे हैं, भगवान पहले स्वयम अकेले हैं, आदि पुरुष, दिनारा एक ही है है एक से अने होने की इच्छा हुई एक से भले दो से अने हो ने के इच्छा हुई तो भगवान के शरीर से जल के हुट परत्य उसे जहमें परऊवान निवास करते हैं जल में निवास करने के कारायन नारायन नाम पड़ा आपो नाराह इति प्रोक्ता आपो वे नर्सो नवह आयनम तस्यता पूर्वे तेन नारायन स्मिर्तह जल को कहते हैं संस्कृत में नार या नीर उस नार में जिसका घर घर को कहते हैं संस्कृत में आयन नार में जिसका अयन वही है नाराया जल में निवास कर रहे हैं एक से अनेक होने के च्छा हुई तो नाभी से कमल के उत्पत्य हुई आर उस कमल पर ब्रह्माजी के उत्पत्य हुई ब्रह्माजी ने चारों तरफ देखा तो जल ही जल है किसने मुझे उत्पत्य किया, कौन है मुझे पैदा करने वाला, उत्पत्य करने वाला मेरा जन्मदाता तो ब्रह्माजी ने जब चारों तरफ देखा, जल ही जल दिखाए दिया उस कमल की नाल से नीचे को आए, ढूनने, ये कमल कहां से आ रहा है चलते गए, चलते गए, सेकड़ों वर्सविती धो गए, लेकर कमल की नाल का अंत नहीं मिला फिर उपर आ गए, और परब्रह्म का ध्यान किया, जब ध्यान किया, तो आकास वानी में दो अक्षर सुनाई दिये, ता और पा ज़ंजनों के अक्षर हैं, ता और पा, उसको जोड़ा, तो सब्द बना अर्थात प्रेड़ना है कि तपस्या करो तो ब्रह्माजी ने तपस्या की, तपस्या की तो आदि पुरुष प्रमात्मा प्रगट होए, और ब्रह्माजी को कहा कि है ब्रह्मा जी मैं ही तुम्हारा पिता हूं मैंने ही तुमको उत्पन किया है इसलिए अब श्रिष्ट की रचना करो ब्रह्मा जी ने कहा कि अविमान हो जाएगा मुझे यदि मैं संसार की रचना करता हूं तो भगवान ने चार अश्लोकों का उपदेश दिया इसको अहमीवासमेवागरे नान्यद यत्सत्तव परम पश्चाद हमयदेट चैयो वसिषेत सोशम्यः रतेरथं यत्प्रतियत नाप्रतियत चात्मनि तद विध्विहादात्मनो मयायं यथा भासो यथा तमह यथा महांत भोतानी भोतेशुचावचेश्वनौ प्रविश्टान प्रविश्टानी तततेशुनतेश्वधं। एतावधेव जग्यास्यंतत्व जग्यासुनात्मनह, अन्वयाया व्यतिरेकाप्यां। यच्याथ शरवत्रसर्वधा। चार असलोकों में ब्रह्म, जीव, जगत, माया इस चारों के बारे में बताया ए ब्रह्माजी अगरे अहम हासम यानि मैं ही हूँ आदिप में भी मैं भी था, मद्ध में भी मैं ही हूँ, अंत में भी मैं ही रहूँगा अस्तूल सोक्ष्म जगत में मैं ही हूँ अब देखो कारे के दो कारण होते हैं एक निमित दूसरा उपादान जैसे घड़ा मिट्टी का घड़ा घड़ा है निमित और मिट्टी है उपादान जब दोनों मिलते हैं तो तभी तो सुरूप बनता है मिट्टी से घड़ा बनेगा उपादान से निमित कारे के दो कारण है निमित और उपादा लेकिन यहाँ कारे का एक ही कारण है वो है परमात्मा जैसे मकड़ी का जाल आपने देखा होगा मकड़ी स्वयम जाला बनाती है और फिर उसी में फस जाती है या फिर अपनी वीतर उसको ले लेती है ऐसे ही परमात्मा जगत के निमित कुपादान कारक है अगवान से जगत है फिर वहीं समा जाता है अर्थम रिते यता आत्मनी प्रतिये यानि वास्तविक्ता के बिना भी जिसकी आत्मा में प्रतिये होती है वहा है माया माया का मतलब होता है जो है उसको नहीं दिखाए और जो नहीं है उसको दिखाए वही है माया जैसे आप रेगिस्तान में जाओ और रेगिस्तान में रेत ही रेत है लेकिन आप दूर देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि वहाँ पानी है चमक रहा है जल जब वहाँ गए तो देखा वहाँ पानी है जल है वहाँ तो रेत ही रेत है दूर से दिखा पानी लेकिन था नहीं यही है माया जो होता नहीं उसको दिखाए वह निराकार प्रमात्मा भक्ति के बलपर साकार होता है और जो उसका हो गया वही है भागवत जो भागवत के यहाँ पर दस लक्ष्ण बताए हैं अत्रसरगो जिसरगस्तथानम पूश्णमुट्यह मनमंकरे शानुगधा निरोधों मुत्तिरास्रया यह दस लक्ष्ण बताए हैं भगवान निराकार होते हो ये भी साकार रूप में आते हैं कभी राम बनते हैं तो कभी श्याम बनते हैं क्यों आते हैं बोले भक्त के बलबबब उसके लिए भग्ति सर्वस्रेष्ट है ना जाती बड़ी ना रूप बड़ा ना धर्म बड़ा ना गर्म बड़ा ना आचरन बड़ा ना बल बड़ा उसके लिए ये दिकुछ है तो भग्ति सर्वस्रेष्ट है सबसे बड़ी है और उसी भग्ति के बल पर परमात्मा आते है ब्याधस्याचरणं ध्रुबस्यच्यवयोय। विद्ध्याग जेन्रस्यका। काजातिर विदुरस्यादवपते रूग्रस्यकिम्पोरुशं। कुप्जाया किमुनाम रूपुमधिकं। किम्तत सुदाम नूधनं। भग्या तुष्यतिकेवलं परमया भग्भी प्रियो मादव। कोई यदि कहे कि हम तो उच्च जाति के हैं हमें भगवान मिलेंगे। ये गलत खेमी है। उच्च जाति वालों को भी भगवान नहीं मिलते भाई। कि ऐसा होता तो का जा तेरा विदुरस। विदुर कौन सी जाति के थे। रासी पुत्र थे। लेकिन दुर्योधन की मेवात्यागी। दुर्योधन के व्यंजन छोड़ दिये। और विदुर के यहां भोजन किया भगवान नहीं। कोई कहे कि हम संदर हैं, हमारा रूपवदिक संदर हैं, हम रूपवान हैं, हमें भगवान शिक्र मिलेंगे। ऐसा भी संभव नहीं है। यदि ऐसा होता तो कुबजाया के मुनाम रूपमदिकम। कुबजा है, मतुरा में जो कंस की दासी है कुबड़ी थी, लेकिन उसको भी भगवान मिलें। इसलिए न धन बड़ा, न बलबड़ा, यदि धन भी बड़ा हो कि हमारे पास धन है, पैसा है, हम भगवान को खरीद लेंगे, भगवान को मूल लेंगे, लेकिन ऐसा भी संभव नहीं है, यदि ऐसा होता, तो किम तत सुदाम नो धनम, सुदामा के पास कुँसा धन खांगा, सुदामा के पास तो कोई धन दोलत थी नहीं, लेकिन फिर भी परमात्मा सबसे ज़्यादा प्रेम करते हैं सुदामा को, हम बड़े पुद्यमान हैं, हम बिद्धावान हैं, हम बिद्ध्वान हैं, हमें भगवान मिलेंगे, भईया ऐसा भी संभव नहीं है, बिद्ध्या के बलपर भी भगवान नहीं मिल सकते, यदि बिद्ध्या के बलपर भगवान मिलते तो, बिद्ध्या गजेंद्र से का, जो हाथी है गजेंद्र है उसको कैसे मिले प्रमात्मा तो कैसे मिलते हैं बोले भक्ति के बलबल भजन के बलबल मिलते हैं और वह भजन जब आपके पास समय है उस समय वह भजन होना चाहिए जब समय बीच जाएगा तो कैसे भजन करोगे तो यहां तृति इसकंद के प्रारंब में महाभारत के प्रसंग से ही शुकुदेव जी कह रहे है कियदातु राजा स्वसुतान साधुन पुष्णन धरमेन विनस्त दृष्टि भ्रातुर्य विष्टस्य सुतान विबंधुन प्रवेश्य लाच्छा भवनी ददा बिद्र ने दृतराष्ट को समझाया कि महाराज ये राज्य लोग में इतने अंधे मत बनों कि अपने ही फुत्र को देखो और दूसरे के फुत्रों को नहीं देख रहे हो आप आपके भाई के तो पुत्र हैं पंडव उनको भी कुछ राजपाठ दो समझाया लेकिन दृतराष्ट नहीं माने बिदर जी ने मंत्री पत का क्याग पत्र दे दिया और जोपड़ी में रहने लगे अपनी कुटिया बनाई और जोपड़ी में बिदर जी रहने लगे पांडवों के दूत बनकर भगवान कृष्ण आये है दुरियोधन को समझाने दुरियोधन को खूब समझाया दुरियोधन ने भी भगवान के स्वागत के लिए चपन परकार के भोग बनाये है अरे उसको खाने का बड़ा सोक है गोकुल में उसने चोरी-चोरी करें के खाये था हो सकता है मेरे बनाये हुए भोजन में भी वापिगल जाये क्या पता भगवान मेरी मुध्य में आ जाये चपन परकार के भोग बना दे कृष्ण के लिए उसको बनाओ बड़िया सुन्दर बिंजन भगवान ने समझाया दुरियोधन को लेकिन दुरियोधन माना नहीं सुई की नोक के बरावर भी भूमी पांडवों को नहीं दूंगा यदि वुदे भूमी चाहिए तो भईया युद्ध करेगा सुचकरे नैवदा सियामी बिना युद्धेन के शब भगवान ने का जो तेरी मर्जी भाई भगवान दथ पर बैठे और विदुर के यहां पहुंचे विदुर के यहां भगवान ने केले खाए और केले का केले के छिल के खाए जो विदुरानी दे रही है क्योंकि भगवान की मूरत देखकर के भूल गई केले रखे हैं घर में केले उठाए और छील रही है लेकिन देखो भगवान की मूरत को देखकर के भगवान की सुरत को देखकर के इतनी खो गई प्रभू में केला फ्रीक रही है और छिल के भगवान को पकड़ा रही है लो प अभी क्या कर रही हो केलों का धेड़ दर पड़ा है और तुमने केले के छिलके खिलाए गोविंद को रोपड़ी बिज़ुरानी की प्रभू मैं तो आपको आपको देखकर सब कुछ भूल गई हमारे धन्य भागगे हैं जो आप हमारे यहां पधारे भगवान ने कहा काकी चाची बोलते हैं आपके अश्मेह के कारण मैं आया हूँ और सच बताओं इन केले के छिलकों में वह स्वाद आज आ रहा है जो स्वाद यसोदा मा के दिये हुए माखन से आता था यसोदा मा जब मुझे अपने हाथों से माखन खिलाती थी ऐसा स्वाद आता था लिखा है कि भगवान दो जगा तरप्त होए दो जगा भगवान की भूख मिटी कहां है एक तो विदुरानी के केले के छिलकों में और दोसरे जब सब्रे के यहां बेर खाए तो प्रभु राम भी तरप्त होगे दुर्योधन पीछे से आया कि कहां गए कृष्णी देखा तो विदुर के घर के आज जोबड़े के बाहर रत खड़ा है भगवान बीतर से जब बाहर को आई तो दुर्योधन ने पूछा भीष्म द्रोन परित्यर्जम आम चे वो मदसूदन है आपने हमको छोड़ दिया और विदुर के यहां इस दासी पुतर के शुद्र के यहां बोजन किया भगवानने का एद ल्योधन मेरा भग्त कभी शुद्र नहीं हो सकता ना सुद्रा भगवत भक्ता विप्ञा भागवतस मिलता है विदुर विदुरानी को धन्य किया विदुर विदुरानी तीर्थ यात्रा के लिए चले गए भगवान दुर्योधन को समझा कुझा करके लेकिन माना है नहीं द्वारी का लोट गए इधर बिदुर जी तीर्थ यात्रा के लिए समस्त भारत वर्ष में ब्रह्मन करते हैं और कई समय बाद ब्रह्मन करते करते ब्रंदावन में पहुंचे हैं बिदुर जी ब्रंदावन में उद्धव जी से भेंट हुई जो बगवान कर्षन के सखा है जब उद्भजी से भेंट हुई एक है ज्यानी और दूसरा है भक्त उद्भजी बड़े ज्यानी है उद्भजी को प्रणाम क्या बिदुर ने पूछा कि हे उद्भो, तुम तो भगवान के सकाऊ बताऊ, भगवान कुसल से तो है त्वारिका में उद्धव जी रो पड़े, हे विदुर क्या बताओं, तुम इतने समय बाद मिल रहे हो, अरे अब तो भगवान इस धराप रही ही नहीं, वै तो अपने धाम को चले जए, बहुत रो ये विदुर भगवान की याद में, अने को प्रश्न किये कृष्ण लीला के बारे में, तो उद्धव जी ने सारी कथा बिदुर को सुनाई, उद्धव जी को जब बिदुर जी ने कहा, कि हे वुदो, इस संसार को भगवान कैसे बनाते हैं, तो उद्धव जी ने कहा, कि आप हरिद्वार में जाओ, और मैत्रे प्रश्ण करना मेत्रे जी आपको इसका उत्र देंगे तो द्रव जी से बिदामांगी बिदुरु जी ने और ब्रणावन से चल करके हरिक द्वार में पहुंचे मेत्रे रिशी के आसरम में गए हैं और मेत्री जी से शृष्टि के विश्चे के बारे में प्रश्टि किया तो थोड़े संख्षेव में आप लोग सुने जरा कैसे प्रमात्मा इस संसार की सृष्टी करते हैं मैत्रिय जी कहते हैं कि हे विदूर जैसा प्रश्न आप मुझसे कर रहे हो ऐसा ही प्रश्न एक वार नारज जी ने ब्रह्मा से किया था अपने पिता से किया था तो ब्रह्मा नारज जी का संबाद भी यहां पर है आदि पुरुष जो आदि नारएन हैं वो स्वयम को तीन आवरणों से ढख लेते हैं सत रज और तम यही तीनों आवरण सृष्टी के कारक हैं और जब एक से बहुत होने की इच्छा भगवान में जागी तो अपने स्वरूप में काल कर्म स्वभाव को सुईकार किया भगवान की सक्ति से सत रज और तम इन तीनों गुणों में अक्षोब हुआ स्वभाव में रूपांतरित किया कर्म ने महतत्त को जन्म किया रजोगुण और सत्वगुण की कारण महतत्त में विकार उत्पन हुआ उससे ग्यान, क्रिया और तम ये उत्पन हुई यानि तामस अहंकार में विकार जब हुआ तो उससे आकास की उत्पति हुई आकास का शब्द है, आकास का गुण है शब्द आकास में जब विकार हुआ तो वायू की उत्पति हुई, हवा की उत्पति हुई, वायू का गुण है इसपर्षर काल कर्म सभाव की कारण जब वायू में विकार हुआ तो तेज की उत्पत्य हुई उसका गुण है रूप और तेज में विकार जब हुआ भगवान की शक्ति से तो जल की उत्पत्य हुई और जल का गुण है रस अब सुनो जल में जब विकार हुआ तो पृठिवी की उत्पति हुई और पृठिवी का गुन है गंदल तीन प्रकार का अहिंकार होता है वैकारिक तेजस और तामस वैकारिक अहिंकार से मन और इंद्रियों के देवता उत्पन होए दस देवता दिशा, वायू, सूर्य, वरुन, अश्वनी कुमार, अगनिदेव, इंद्र, विश्म, मित्र और प्रजापति और तेजस अहिंकार से श्रोत्र, त्वचा, नेत्र, जिव्वा, ग्राण, इत्यादी ये दस इंद्रियों के उत्पति होए अब देखो दस इंद्रियां हैं और दस इंद्रियों के देवता, दस और दस, वीश होगे बीश तत्तो उत्पन होए बगवान की शक्ति से प्रेत होकर ये तत्तो आपस में मिले जिससे एक पिंड बन गया यानि ब्रह्मान्द स्वरूप, ब्रह्मान्द उसी को कहते हैं एक हयार बरस तक वह ब्रह्मान्द वह अंडा जल में पड़ा रहा नर्जीव, तो आदिपुरुस ने उसे जीवित किया, उस अंडे से वह विराट पुरुस निकला जिसकी हजारों भुजाएं, हजारों सिरहें, सहस्र सीरिखा, पुरुखा, सहस्राक्षा, वेद जिसको क कहता है, आदिपुरुस की उत्पति हुआ, ब्रह्मा जी कहते है नारजी को, उसी आदिपुरुस की नाभी से मैं भी उत्पन हुआ, अब देखो, जितनी बड़ी ये प्रिथवी है न हमारी, धरती है, तो प्रिथवी से दस गुणा अधिक जल है, दस गुणा ज्यादा, जल से दस गुणा अधिक अगनी है, तेज है, अगनी से दस गुणा अधिक वायू है, वायू से दस गुणा अधिक आकाश है, इसलिए अनंत है आकाश, कोई सीमा नहीं, और आकाश से दस गुणा अधिक अहंकार की बिरति, अहंकार से दस गुणा अधिक महतत्व, भगवान के केवल एक चरण में रहती है वह मूल प्रकृति तो कितना बड़ा बिराठ रूप होगा भगवान का भगवान के मुख से ब्रहामन, भुजाओं से छत्रिय, उदर से वैश्य और चरणों से शूत्र उत्पन हुए है ये वरन व्यवस्ता बनाई गई है हैं सब भगवान के ब्रामन हो, छत्रिय हो, वैश्य हो या सूत्र हो और सब का महत तो अधिक है ये नहीं कि नसाब ब्रामनों का महत तो अधिक है और सूत्रों का नहीं, अन्यों का नहीं, ऐसा नहीं है बैश शरीर में देखो आप ज़रा सोचो, शरीर में यदि पैर नहीं होंगे तो बेकार है, चरण है भगवान के चरणों से निकले हैं शुद्र, इसलिए समाज का मुख्य अंग है वे चारों, चारों होने चाहिए, तबी समाज अपनी गती से आगे चलता है, नाभी कमर से ब्रह्माजी होए ब्रह्माजी ने तबस्याकरी भगवान ने चार अश्लोकों में उपदेश दिया, और तब ब्रह्माजी ने भगवान के आदेश अंसार सृष्ट की रचना प्रारंब करी, सबसे पहले सब्तरिशी उत्पन हुए भगवान ब्रह्माजी के शरीर से सबने वेरा के धारन किया भगवान ब्रह्माजी के क्रोध से एक बालक उत्पन हुआ जिसका नाम पड़ा रूद्र बोली रूद्र भगवान की जै रुद्र को कहा ब्रह्मा जीने की स्रिष्टी की रचना करो मेरे साथ, मेरी मदद करो तो रुद्र ने जैसे स्वयम थे ऐसे ही बनाने सुरू कि भूत, प्रेत, पिसाच, हाकिनी, दाकिनी, पिसाचिनी ब्रह्मा जीने का जादा भूत ने चैना हुए है भाई, बस कर झाल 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 रुद्र ने श्रिष्टी की रचना जो करी तो ब्रह्माजी ने रूका ब्रह्माजी के दवारा स्वेदज उदविज अंटविज अंटविज जराउज सभी प्रकार की शृष्टी हुई और तब ब्रमा जी ने अपने शरीर की दो भाग किये एक भाग से इस्त्री प्रगट हुई और दूसरे भाग से पुरुष प्रगट हुआ पुरुष है उनका नाम पड़ा मनुवन और जो इस्त्री है उनका नाम हुआ सतरूपा सबसे पहले पती-पतनी संसार के मनु और शतरूपा को कहा कि आप स्रिष्ट की रचना करो मैं तुने स्रिष्ट प्रारंब करो ब्रह्माज मनु ने कहा कि महराज चलो स्रिष्ट तो हम रचना करते हैं संतान होगी तो रहेंगे कहां यहां तो जल ही जल है, जल में कैसे रहेंगे, कहीं पर तो घर बनाना पड़ेगा ने, ब्रह्माजी ने कहां पृथिवी को हिरण्याक्ष ले गया है रसातल में, ब्रह्माजी ने भगवान का ध्यान किया, जब प्रब्रह्मा का ध्यान किया, तो ब्रह्माजी की नाक से सुकर रूप में भगवान प्रगट हुए, और देखते देखते विशाल रूप धारन किया भगवान ने, आर जल में छलांग लगाई, रसातल में जाकर के हिरण्याक् लाए जल के उपर इस्थापित किया बोलिए बारा भगवान की जे शूकर अवतार है प्रथिवी को लाए है भगवान ने जल के उपर इस्थापित करी इसलिए शूकर को प्रथिवी बड़ी प्यारी है पताने क्या डूंडता है वो जमीन में भूमिकार गुण है अभी बताया प्रथिवी का गुण है गंध तो प्रथिवी की गंध उसकी जो शूकर को प्रिय है और ये तब ही से प्रिय है जब से भगवान प्रथिवी को लाए थे प्रथिवी है भगवान की प्रिया भगवान की इस्त्री दिखा है विष्णु पत्री नमस्तु पादस अरसमस्तु में तो इसलिए शूकर को भी अतियंत प्रिय है जल के उपर प्रथिवी की अस्तावना होई है और तब मनुस अत्रुपा के द्वारा में तुनी सिरिष्टि प्रारंब होई मतलब ये है कि यहां जो भी बनाया है सब भगवान ने बनाया है भगवान की आग्यां से यहां सब कुछ बना है इसलिए कहते हैं महात्मा जन की जो भी बना है वो सही बना है भगवान ने पड़ी सुन्दर विवस्ता की है लेकिन कई-कई लोग कहते हैं जो होते हैं थोड़ा तरक बितर्ग वाले कुतर्ग वाले भगवान ने क्या बनाया ऐसा ऐसा नहीं करना चाहिए था भगवान को भी यहाँ पे गलत बनाया यहाँ पे सही बनाया होते हैं कई प्रस्ण चिन्ने लगाते हैं एक आदमी था उसको बहुत जादा आदत थी गलतिया निकालने की हर जगा वो गलतिया निकालता था अरे होतरा आया लेकर बस यह कमी है कमिया निकाले हर जगा तो भगवान की भी कमिया उसको दिखने लगी अब संसार में तो उसने एक चेला बनाया चेले को कहा कि देखवाई हम एक शोध करेंगे शोध प्रभंद क्या शोध करेंगे गुरुजी बले हम भगवान की कितनी गलतियां हैं संसार को बनाने में इस पर शोध करेंगे पैन उठा और एक कापी कागज उठा और उसमें हम बिल्कुल लिखते रहेंगे कि कितनी गलतियां करेंगे चले एक भगवान की गलतियां ढूंड एक गाउ में जाकर देखा एक छोटी सी बेल लगी लुगल लगी ती और उस बेल पर एक बड़ा प्ठल लगा हुए जैते लमेंड बोल रहेंगे अब चोटी सी बेल और बड़ा प्ठल उसने चेले को कहा लिख वाए देख पहली गलति में लेगे लगवान की लिख नोट कर चोटी सी लुगल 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 वे पर इतना बड़ा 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 लमेंडा अब कुछ दिन वाद एक आम का बगीचा सी वेगवी था जाना गुरु और चेला दिन में धूप थे लेगी बहुत तेज अरे बोले चाओं में बैठिक थोड़ा आराम कर दो बैढ़ जा अब गुरुजी बैठिक आम का डाला का निस्ट थोड़ा से लेटिंग अव नजर पड़ी आम पर चेले को कहा देख भगवान की दूसरी गल्ती नोट कर इतना बड़ु डाग वाम करो एतना फल लगाएं छुटू इपर चेंटो लेमेंडो लेएं अगर भगवान अकल हों देता हैं गल्ती लिट गल्ती नमबर दो चेला ने जट नोट करें जी गुरुजी जो आगिया भगवान ने का मेरे काम में गल्ती निकालता हैं हाँ मैं भी दुनिया का बाप हूँ बेटा भी सिखाऊंगा तुझे सबक रुप जाते हैं बहुत गल्तियां बहुत कमियां निकालता हैं भगवान ने वी चलाई तेज हवा और जर तेज हवा चली उपर से कच्चा आम हिला और गिरा और सिधा गुरुजी की नागपक पक्तन करें अब पक्यों आम होन थोड़ा पिल पिलू होन तो लेकिन उतों काच्चु और महारा इतना जोर से लगी नागपिटी खोने और गुरुजी अब क्या होगा चेलवी उठी फटाफट गुरुजी पानी प्यों पंखा करने लगा पंखा करूं हवा करूं डाक्टर बुलाओं दवाई लाईं गुरुजी ने का कुछ मत कर पहले गलती मिता पहले गलती लिखता है बाजा गेर क्यों मिटा हूं अरे बोले भगवान ने जो किया सही सही है हम तो सोच रहे देखते लिए गलत किया है लेकिन अगर सचमायक लमेंडू हुण तो अगर एंच लगी हूं और आम की जगह अगर लमेंडू लग तो नाक पर तो रहाम नाम सत्य भेग तो आज अब साधारन चोट तो बढ़र बरदास होंदनी आजिकर लोग उसी आम चोट के थाथ बरदास गलती मितों मितों वह दन का बाद कभी वह इन गलती ने निकादे भगवान का काम परांपरांदू इसलिए भगवान ने जो बनाया साथ बहुत सुंदर बनाया संसार में देखो कितने कितने मनुष्य गूम रहे हैं लाखों कड़ों अरवों की संख्या में हैं लेकिन सब को अलग रोप दिया है कितने रचनाकार हैं प्रभू जिसने इतनी सुंदर रचना की है वो कितना सुंदर होगा सोचो कभी हमारी नाग यहां लगाई है अगर यही नाग उपर लगाते कानों को कहीं और जगह लगाते कैसा सुरूब होता इसलिए जो प्रमात्मा ने दिया है बड़ी सुंदर जिवस्ता दिया है इसलिए दिया है कि तु मेरा है मैंने तुझे भेजा है तो कम से कम मेरे निमित कुछ कर्म कर कान दिये हरी कथा सुनन को हाथ दिये करदान तुने अजवद अच्छा भगवान खिलो ना माती ता गुरुजी ने चेले को पूछा कक्षा में स्कूल में पड़ा रहे थे गुरुजी ने पूछा छोटा सा बच्चा था आज कल के बड़े बच्चे तो बाप बने पड़े आज का गे हैं इतने खतरनाक बच्चे हैं गुरुजी ने पूछा बेटा ये कान हमें भगवान ने क्यों दिये चेला भी बुठा गुरुजी भगवान को पता था कलिव के लोगों की आँखे जल्दी खराब होंगी चस्मे की आवस् ecosтा पडएगी इसलिए चस्मा टिकाने के लिए काम दिये गुरुजी ने गा वा बेटे वा वो सून्द जवाब दिया था को रोर न भी आएगा इसलिए मास्क लगाना पड़ेगा इसलिए काम दिये लेकिन जो दिया है प्रमात्माने आथ दिये दर्शन करन को आथ दिये करदान इसलिए हमें यस्व प्रमात्माने दिया है ताकि हम भगवान का भजन करें ब्रह्मानन्द एक संत होए उन्हों ब्रह्मानन्द जी ने एक भजन दिखा बड़ी सुन्दर पंक्तिया है कि हे मनुष्य भगवान का नाम तो सुमिरन कर अब तो सुमिरनर राम चरन को अब तो सुमिरनर राम चरन को अब तो सुमिरनर राम चरन को अब तो सुमिरनर जन्म मिला है अब तो सुमिरे नर राम चरणी को अब तो सुचिरे नर राम चरणी को जन्म मरण दुख दूर करणी को जन्म मरण दुख दूर करणी को जन्म मरण दुख दूर करणी को अब तो सुमिरे नर राम चरणी को अब तो सुमिरे नर राम चरणी को अब तो सुमिरे नर राम चरणी को जन्म मिला है कर दो कर दो कर दो चौरासी गांख योनियों का चकर का तकर आ रहे हैं इस चकर में दोबारा ना जाना पड़े लख चौरासी भटकते आया लख चौरासी भटकते आया लख चौरासी भटकते आया जग में दुर लब नरतन पाया क्यों खो वे इस परम रतने को अब तो सुमिर नर राम चरण को अब तो सुमिर नर राम चरण को अब तो सुमिर नर राम चरण को जिन सब भीट जाएंगे आज गया जैसे कल भी भी जावे जिन सब भी जाएंगे बीता समय फिर कर ले बेत विचारे जखने को अबे तो सुमीरे नाम चरे को अबे तो सुमीरे नाम चरे को इसलिए साब रहां धर्वान की शर्म गरहने करो तो मनुसे जर्म सारी योलियों की चकर नहीं काटने देगा ब्रम्हाननंद कहितवानी ब्रम्हाननंद कहित पानी प्रभू की शरन पडोले प्रानी ब्रभू की सरन पडोले प्रानी भवसागरे को पारे करन को भवसागरे को पारे करन को अब तो सुमिरे नार राम चरन को अब तो सुमिरे नार राम चरन को अब तो सुमिरे नार राम चरन को अब तो हो सुथिरी लग दामं चरड़े को इसी मनुष्य जनम में हम भगवान का नाम ले सकते हैं किसी और जनम में नहीं मिलेगा ये मुझा तो भगवान ने ये समस्त सृष्टी बनाई मनुष्य रूपा के दो पुत्र हुए प्रियब्रत और उत्तानपाद और तीन पुत्रिया हुई देवहूती आकूती और प्रशूती तो सबसे पहले पुत्रियों की कथा जहां शुकुरेवरी कहते हैं राजयन हिरन्याक्ष का जब भगवान ने उद्धार किया पृत्रिवी की अस्तापना हुई और मनु की संताने हुई परिक्षत ने प्रश्म किया गुरुदेव ये हिरन्याक्ष कौन है जिसको भगवान ने मारा तो तब शुकुदेव जी कहते हैं राजयन सुनो मनु की सबसे छोटी जो कन्या है नाम है प्रसूती इसका विवहा दक्ष प्रजापती के साथ हुआ हुआ और दक्ष प्रजापती की सेकणों कन्याएं हैं जीन में तेरह कन्याओं का विवहा खश्चपरिशी के साथ हुआ वा दिति अदिती, दनू, काश्टा, इत्यादी ये तेरह कन्याएं दक्ष ने कश्वरिशी को पत्नी ग्रहन करने के लिए कन्यादान की अदिती, अब देखो, दिती से होए दैत्या, और अदिती से होए देवता, देवता और राक्षस कोई ज़्यादा दूर के नहीं है रिस्तेधार, भाई भाई है, पिता एक है दोनों के कश्वरिशी, कि ये वहलों मा अलग है, माताएं अलग है, तो दिती से देत्य क्यों होए, क्या कारण था, पुले हिरन्याक्ष भी दिती के पुत्र हैं, कारण ये हुआ, कि एक समय साइकाल के समय, और कश्वरिशी द्यान में मगन थे, देवी दिती आई, कामांद हो करके, और कहा कि मुझे स्वामी संतान चाहिए, संतान के लिए संग करें, कश्वरिशी ने मना किया, लेकिन फिर भी इस्तरी संग किया, साइकाल के समय देवी भगवान शिव का समय होता है और भगवान शिव का ध्यान करना चाहिए साइकाल ना की इस्त्री संग किया जाए अत्तुआर संद्यायम परिवर्जय आहारम मैंतौनम निंद्राम स्वाध्यायाम चतुर्थकं। साइकाल के समय चार कर्म वर्जित है, आहारम यानि भोजन भी नहीं करना चाहिए, मैथरम किस्त्री संग संतान के लिए भी कर्म ना करें, तीश्रा निंद्रा यानि सोना भी नहीं चाहिए, और चोथा है स्वाध्याय भी नहीं करना चाहिए, साइकाल के समय. कि यदि करेंगे तो आहा अरं जायते व्याधि साइकाल के समय बोजन करेंगे चार-पांट बजे छे बजे के समय तो रोग उत्पन होंगे तब बोला हम ते गैस होने साथ बहुत जाले था वेटा में ने खाने आहारम जायते व्याधी पहले सुभेर खाई फिर दिनमा खाई फिर साम को फिर बेठी पान वाँ खाई तो तब तो होनी ना मैथुने गर्व दुष्टता संतान के लिए कर्म होगा तो संतान तो होगी लेकिन दुष्ट होगी और निद्रया है दे लक्ष्मी यदि सोएंगे साइंकाल के समय तो बोले घर में दरिद्रता आएगी लक्ष्मी की छोटी बहन है दरिद्रता अलक्ष्मी लक्ष्मी जी जाएगी और छोटी बहन घर में आएगी इसलिए लक्ष्मी चाहिए साइंकाल को सोना नहीं जिस समय स्वाध्यायाय मरणम धुबं स्वाध्याय करेंगे तो मुर्खता आएगी लेकिन यहां इस्त्री संग हुआ कश्व रिशी ने बहुत समझाया कि देवी साइकाल भगवान शंकर का है एशा गोर तमाम बेलाम गोराराम गोर दरसनम चरंतियस्याम भूतानी भूतेशान चलान हैं यह तो भगवान शुब का समय है साइकाल साइकाल के समय भगवान शुब कैलास से उतर करके अपने गणों के साथ महराज भ्रमन करते हैं सधरा पर और देखते हैं कि कौन मेरा बजन कर रहा है और कौन सो रहा है कौन खा रहा है इसलिए साइकाल भगवान शुब का समय ह होता है देवी साइकाल में भगवान शिव का इस्मरन करना चाहिए लगवान शिव सब से दयालु देवता हैं किरपालु है आश्टो सहे सीग्र प्रसन हो जाते हैं इसलिए आओ भगवान शिव को दो चार पंक्तियों में मनाएगा चलें कैलास मन से और हगवान मास्त बणिया चन भुला मस्त बणिया चर बोल के शिवजी भगवालिकन मस्त बन्याचन बोलाजी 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 शिवजी भगवालिकन मस्त बन्याचन बोल्लाजी आ तुठाओ संकर जी के लिए लिए शंकर भगवान की जह भांग धतुरा बोला कना पीन अच्छा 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 सची शिब जी भगवाद कना मस्त बढ़ना चन बोला जी सची शिब जी भगवाद कना मस्त बढ़ना चन बढ़ना चन बढ़ना चन बढ़ना चन बढ़ना मुंड माला तोल्यों को डिल्लो बढ़ना चन बढ़ना चन बढ़ना चन बढ़ना चन सची शिवनी भगयवान कना मस्त बन्याचन बोला जी किव में गई कर दियान किती शिक देखो करây 날 कि던 शिक वे से वे तेहेगेखजाय कर के शाय कर दोद्क गला मसर पॉंकी माला पड़ी चा गला मसर पॉंकी माला पड़ी चा शिब जी भगवान कना मस्त बन्याचन बोला जी शिब भगवान की चा कैला सुमा बाबा कु तंबो तड़ी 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 चा उठारे मा भोले कु बल्ब पड़ी चा सची शिब जी शिब जी भगवान कना मस्त बन्याचन बोला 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 जी शायंकाल का समय भगवान शिवका है समझाया बहुत कश्वरिशी ने लेकिन दिती नहीं मानी इस्तरी संग किया कश्वरिशी ने कहा कि देवी एक नहीं दो दो पुत्र होंगे लेकिन दोनों दुष्ट होंगे एक हुआ हिरान न्याक से दूसरा हिरान नकर्षिर हो पूर्व जनम में ये भगवान के पारशद थे वैकुंथ में जय और विजय इनका नाम ना शनत कुमारों ने श्राप दिया इनको इसलिए श्राप के कारण ये राक्षची योनी में आये सनत कुमार गय थे भगवान का दर्सन करने बैकुंथ में लेकिन इंदोनों द्वारपालों ने भगवान को दर्सन करने से नहीं जाने दिया उंको बाहर ही लुक दिया तो महत्माँ को कुरोध आ गए और कहा कि जाओ तुम तिनों रक्षच अग बन जाओ एक बार देखो भगवान को जिसे अपना सत्रुभी बनाना है तो उसे अपना ही बेजते हैं कोई साधारा नहीं बन सकता भगवान का सत्रुभी जब भगवान स्वयम आ रहे हैं अवतार लेने तो सत्रुभी तो उसी प्रकार का होगा यह लेला ही तो है जब लेला करनी है तो फिर जो ऐसा नाटक करे अभिने करे वो भी तो दंदार होना चाहिए गैरम राम लेला होंदी राम तो बढ़िया बढ़ाए पर रावन बढ़ाए नों मच्छा प्छा लोगन बोली यहार आदमी मजार के राम लेला वाला रावन टंग को तो बढ़ों तो आपनी ही द्वारपालों को भेजा जाओ तो मेरे शत्रुभी बनों कोई साधारा नहीं बन सकता भगवान का सत्रुभी लेला में लेला में तो रोल रोल जो आदमी करे तो भाई वो भी ढंका होना चाहिए सुदिल्या पकड़ी पाकड़ी तो पतले कि वो कुछ वो कुछ बोन वक्त है एक जगा राम लेला थे ओने रावन को जो रोल कर थो वह दिन वह बिमार होई और वह दिन थे अंगद लीला अंगद इस जांद राम रावन का दरवार मार अब्डू पैर जमून वो लीला ओन अब कहते हैं बढ़ाई जाओ राम लीला कि समीत थे ओन धूंडी अब कोई विद्वान तो मिली लेकिन वो शरीर से तो थो नहीं रावन की तरह दिखेंगों अरे बोले दिखने के नहीं है जचेगी नहीं अच्छा अच्छा मिठाए कि दुकान पर हालवाई थो पर इसके भाए बोलता है वह वाकिर आई याए लोग भी दैलोग नोगे वह दो चार डिलोग इसको शिका देंगे के अलोग बना दूरावाई अस्वराग नेच्छा अलोग अलवाई सजाया धजाया घजाया गए बिठाया दरबार पार लेला प्रारम परदा खुली अवाई अंगद अव जे अंगद थोड़ा थेस तर रार अनुवांजी सीधा साथ बेचार अनुवांजी रावन ते सम्झों लेकिन अंगद ने सम्झों अंगद वह बात रहां से तो समझता ने मैं कौन हुराम का दूत ह और गए सवा में अपना पैर जमाया है हिम्मत है रावन मेरा पैर उठा के दिखा वरना तुझे छोड़ोंगा नहीं तेरे लिए राम तो क्या मैं ही काफी हूँ और ऐसी जब हुमकार सुनी हलवाई घवड़े च्छका छुटी हलवाई अंग जी बोल रावन तो जानता नहीं मुझे मैं कौन हूँ हूँ अर मैं तो तिखांगा तुझे हलवाई बिचर दरिगी खोड़ी पुद तलवार तलवार यह माराज मैं कौह नि मैंत हलवाई शूँ आज पकड़ी पकड़ी को बनाएग हुँ है वे वेरा बस कुनी मैं अब अगर इनु भी बनाए जाओ लीला मत भगवान ने अपनी शत्रों बनाए जैविजे को भेजा इरण्याक्ष का भगवान ने उत्धार किया है मनु की दूसरी पुत्री है देव हूती देव हूती का विवा कर्दम रिशी के साथ हुआ कर्दम रिशी ने तपस्या किये है और तपस्या करके भगवान से ये बरदान मांगा कि मुझे गरस्त जीवन में जाना है तो धरम पतनी चाहिए मुझे अच्छी पतनी मिले विवा हो तो ऐसी से हो कि जो धरम पतनी हो धरम के मार्ग पर चलने वाली हो भगवान ने कहा कि मनु की पुत्री है देव हूती वही तुमारी युग्य है कर्दम रिशी उनके संग भिवा हो जाएगा कुमारा तो ब्रह्माजी की प्रेणरा पर मनु ने अपनी पुत्री देव हूती का विवा कर्दम रिशी के संग्य किया इंद्रियों का दमन करने वाला वही है कर्दम और देव मही बुद्धी अर्था देव हूती तबस्या करके देव हूती को पत्नी रूप में ग्रहन किया और हम तो बताया करते हैं कि भाई अच्छा मित्र जान देना अच्छा मित्र अच्छा पुत्र अच्छी पत्नी ये तीन यदि मिले जाएं तो समझ लेना कि तुमने कोई तपस्या की होगी अच्छी नहीं तो मित्र भी ऐसे हैं जो पीठ में चुरा गों सकते हैं पुत्र भी ऐसा मिल सकता है जो पिता को ही धोका दें बहुत कठीन है अच्छा पुत्र मिले और आज कर धर्म पत्नी की तो बात ही क्या करते हैं अधिक तर आज कर वाइप मिल धर्म पत्नी भी कमी मिल जाओ तो शुकर वई की तपस्या और वई को भगवान पत्नी धर्म पत्नी और वाइप ये तीन स्रेणियां बताई है संतों पत्नी कौन बोले जैसा पत्नी कहे वैसा ही करे वहाँ है पत्नी धर्म पत्नी कौन बोले स्यम को धर्म के मार्ग पर जो लगाए और अपने पती को भी धर्म के मार्ग पर जो लगाए वही है धर्म पत्नी और वाइप कौन बोले जो बिगाड़ दे लाइप हो वह इच और आज कल तो ऐसे ऐसे भजन गाने लगी हैं भगवान से प्राट्थना करती हैं रगुपति रागव राजाराम ऐसा पति मुझे मिले भगवान कैसा रोज सवे चाय बनाएं खुद भी पी बच्चों को पिलाएं मुझसे कहें पीलो पीलो मेरी जान ऐसा पति मुझे मिले भगवान ऐसे प्राट्थनाएं हो रहे हाले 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 मंदिरों में जाएं जाएं हाँ हम ए भाई हमारे पैटी काम ने कर दे बिल्कुल ना बले तेर बावा या कैप कर दे बहुत काम करी हो लेगें रोज दो पहर में खाना बनाएं खुद खाएं बच्चों को खिलाएं और कहें खालो खालो मेरी जान ऐसा पति मुझे मिले भगवान ऐसी प्राठ्थना है हो रही है इसलिए भाई जितने भी जवान लोग हैं सावधान आज़कर इंदे प्राठ्थना होने हैं जोंको प्योनी होनी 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 वाई भुना मिले इसलिए तपस्या करो आलांकि हमारे यहां तो पुषास्त्रों में मंत्र भी दिये हैं मंत्र भी है अच्छी पत्नी चाहिए धर्म पत्नी चाहिए तो मंत्र जपो तपस्या करो पत्नी मनो रमाम देहे मनो विरतान उशारेणिम तारेणिम द्रग संसार जागरस्य कुलोद भवाम और अच्छा पती भी चाहिए तो मा भगवत्य की प्रार्थना करो अच्छा पती मिले यहां करदम रिशी ने तपस्या कि तो देव होते के संग विवा हुआ सर्त ये थी कि देवी पहली संतान होगी तो मैं वन में चला जाओंगा देव होते ने का सुईकार है कोई बात नहीं और यहां जैसे ही विवा हुआ विवा के पस्चात शीग रही समाधी में बैठ गए करदम रिशी चालीश वर्स हो गए समाधी में सोचो जरा जरा जन कर नहीं होंदे छोड़ेगी चल जा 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 लेकिन ना सेवा करती रही वर्सों बाद जब तपस्या से उठे करदम रिशी देखा तो सामने दुबली पतली कोई इस्तरी खड़ी है अरी देवी तुम कौन हो मुझे नहीं पहिचान दे मैं आपकी धर्मपत्नी देव होती हूँ जब विवाव हुआ था तो तब तो बड़ी सुदर थी इतनी कमजोर दुर्वल क्यों हुई आप तो समाधी में रहे आपने कुछ ग्रण नहीं किया अनन जल तो मैंने भी अनन जल ग्रण नहीं किया है इसलिए थोड़ा दुर्वल हो गई कमजोर हो गई हूई कर्दमर्शी बड़े प्रसन हो गई तुष्टोहमध्यतवमान अभिमान दाया सुस्रू सया परमया परया चभक्या ए देवी तुमारी शेवा सुस्रू सांसे मैं प्रशन हूँ बोलो क्या चाहिए और स्वामी एक इस्तरी की यही कामना होती है कि उसे संतान प्राप्त हो जाए वह पुत्रवत्री हो सरोबर में अश्नान किया दोनों ने सुन्दर रूप धारन कर लिया एक विमान प्रगट हुआ उस विमान में बैठे हैं विचरण करने लेगे बिहार किया कालांतर में इनके यहां नो पुत्रियां होई अर्थात भक्ति आई हैं नो रूप धारन करके करदम दिशे ने उठाया कमंदलो और जाने लेगे बन में सर्त थी न जैसे संतान होगी जाओंगा देवूते ने बुलाया इधर आओ कहां चले बोले सर्त थी मेरी मैं जाओंगा देवी संतान होते ही बन में बोले यहां एक नहीं नो नो बेटियां हुई है कौन पालन करेगा कैसे इनका बिवा करेंगे इनका बिवा करेंगे जाओ नो पुत्रों के पश्चाद भगवान गर्व में आये हैं और करदमर्शी के यहां भगवान ने कपिल रूप में अवतार धारन किया है बोले कौपिल भगवान अविन की जैएगे जैसे कौपिल भगवान परगट हुई करदम देव ओती ने प्रणाम किया है प्रभु की स्तुति करी और करदमर्शी ने कमंदलो उठाया बन की ओर चले गए नौ पुत्रियों का विवाद रिशियों के संग किया और करदम रिशी बन को प्रस्तान करते हैं इंदर कपिल भगवान के समक्षमा देव हूती बैठी और आज अपने पुत्र के सामने हाथ जोड़े हैं कई प्रस्ण निवेजित किये भगवान है साथ इसलिए भगवान से प्रस्ण किये हैं जिसको कपिल गीता कहते हैं भागवत में अब देखो इतना समय नहीं है कि हम विस्तार से इसका वरण करें चोथा इसकंद चल रहा है तीसरा चल रहा है जाहाब और दसमें ते को पहुंचना है तो अब थोड़ा गाड़ी की श्मीड बढ़ाते हैं अब तक पैसंजर थी तो एक स्पेस बनाते हैं कबिल भगवान में मा देव हुती को अने को प्रस्णों का उतर दिया कि मा किसी भी प्रकार से मेरा चिंतन हो जाए तो मनुष्य का कल्यान हो जाता है संचिंताईर भगवतस चरनार विंदंदं वजरांकुसत भजसरो रुह लालां छनाध्यं उतुंगरक्त विलसनक चक्रवाल जोचना भिराहत महाध्युदयांदकारं मेरा चिंतन करो मैयां सबसे पहले मेरे चरनों का दर्शन करो जिन चरनों से गंगाजी निकली हैं उन चरनों का दर्शन करना चाहिए कपिल जी की कथा से ये समझ लो यदि आप कहीं जाओ मंदर में भगवान का दर्शन करने तो समसे पहले भगवान की चरणों का दर्शन करो और चरणों से होते होए फिर भगवान की मुख कमल का दर्शन करो आसम्हरे रवनाता खिल लोक तीप्र शोकास्रु सागर विसोसन म्रत्युदारं भगवान का मुश्कुराता हुआ वहा मुख कमल हमारे शोक रूपी समुद्र को शोक देता है इतनी सामर्थ है उस मुख कमल में ऐसे भगवान की दर्शन करने की गरवस्थिती की वरणन विस्तार से चर्चा की है मा देवहूति प्रमुधित हो गई प्रेम की धारा में बहने लगी सिद्द्जानलदी का रोप लिया और देवहूति प्रवाहित होने लगी कभल जी ने परनाम किया मा को और गंगा सागर में परियान किया है बोले कभल भगवान की जै चतुर्थ इसकंद अप्रारंब होता है भागवत में जिसमें मनों की जो बड़ी बेटी है आकूती उनका विवा रुची प्रजापती के संग हुआ जहां यग्य नारण प्रगट हुए प्रसुती का विवा दक्ष प्रजापती के साथ जब हुआ तो एक पुत्री हुई नाम है सती इन सती का भगवान शिव्षे विवा हुआ और कालांतर में दक्ष से भगवान शिव ने द्वैस किया और शिव का अपमान देख करके अपने पिता के यग्यमें कंखल हरिद्वार में सती ने अपने देह का त्याग किया वही दक्ष कन्या सती हिमाले की पुत्री बनी पारवती और तपस्या की है और भगवान शंकर के साथ अब विवा करने का प्रस्ता उर्खा गया भगवान शंकर जी को देवताओं ने मनाया ए अदने महा दे और रिष्ति के लिए अप पुना विवा करेंत तो अब भगवान शंकर जी का स्रंगार हो रहा है दो मिनट शिव जी के स्रंगार के सुनो जपी शंकर जी दूलह बना रहें नंदी को कहा हे नंदी बाई बारात की तयारी कर नंदी ने कहा तयारी कने कर ने तयारी कुछ वो घरम तभी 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 तभ लेकिन फिर भी विवा करने के लिए तैयार कॉन्फिदेंस तगड़ो नंदिने का भोले ना दिये विवा की चक्कर में पड़ गए दोबारा एक बार किया था देखो क्या क्या हालत हुई और फिर विवा की चक्कर कि अरे बोले कोई बात नहीं बहुते का रही ना विष्ण भगवान ने कहा है कि भी वाकर हो तु मैं तो बहुता करेंगे कि खिलाने दोड़ी आएंगे घर अब बारात की की सजोन तो पहले बात दूला सजोनी की निया कुछ नहीं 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 संकर भगवान वले जो कुछ घर में हैं उसे से स्रंगार होगा आज इंता मत कर नंदी तो संकर भगवान स्रंगार कर रहे हैं पर रहे होगार कर रहे हैं कर भगवान वा है शीवही संभगण टरहरी सिंगारा जटाम भुट आहे मोरू सुवारा दूसी दाज जिनते एक राम जर्दमानस में संगर जी का सिरंगा जटा का मुकुट बना दिया बगवान नारण से मांग करके लाओ न मुकुट अरे बोले मांग करके क्या लाएंगे दो दिन के लाएंगे मांग के वो दोबारा लेने आजाएंगे ऐसे क्या भी भाग करके अपने जो पास है उसे से होगा आएंगे जटाओं का मुकुट बनाएंगे कुंडले कंकन पहिरे प्याला तने भी भोती परते एहरी छाला अब माला कहां से लाएं माला सरपों को आग्या करी नागों को कहा ए नागों नागराज बोले जीप्रम हो बोले लटक जाओं माला मान करके जब तक फेरे ना हो जाओं लटके रहे ना है माला मान करके बिच्छों को कहा लटक जाओं में कुंडल मन करके मिरी की चर्मद हारन किया कोई वस्तर नहीं मिरी की चर्मद हारन किया नंदी बोले हे महादेव इतना बयानक रूप है आपका काले कलूटी लग रहे हो और उदर पारवतितिक को देखो कितनी घोली है मैं कितनी सुन्दर है ऐसे दूरे को कौन सुकार करेगा भाई लोगों पूरे कखन लिया जो भूत तो थोड़ा गोरे तो बनो अब गोरे कैसे बने किरी मुश्रीम तो थी नहीं संसान की राख ले आए उठा करके संसान की राख भगवान शिंपर लगाए द्रहा महराज सुन्दर बन गए नयने तीलियों को बीते बुजंगा हुम् हुम् आहाँ आहाँ सिर में गंगाजी की राजवान है जहाँ कंथ में नील कंथ जो कहलाते हैं ऐसी सुन्दर भी होती है सजाया भगवान शिव को गरल कंथ नर उर्शिर माला असिव वेश शिव धाम क्रपाला नंदी ने कहा सजगय प्रभु हो गया सुन्दार अच्छा तो निमंत्रन दो सरको देवताओं को निमंत्रन दिया रिशियों को निमंत्रन दिया गया देव दनुज रिशिमुनी नर नारी सब को बुलाओं और जुतने भी सारे ब्रह्मांड के भूत प्रेद देशियों को निमंत्रन दिया सब को बुलाया चलो भूत वी बड़े प्रसंद हो गए कैन हम ते आज तक साजी को काड़ ले दिन थो कम से कम भगवान संकर जीन तो भुलाया आए आए और भूत भी ना चान लेगा और और लेगा कैलास दाम की तरब तरब बारात सजी देवताओं सहित भगवान मुश्रिवका वह समाज चला सब से आगे दूले सब से आगे क्योंकि बारात में आगे दूला ही तो होता है संकर भगवान समसे आगे बैल पर सवार हैं लेकिन देवताओं लोग बड़े परिशान हैं पीछ से आ रहे हैं देवतागन कहते हैं कि हे प्रभु ये क्या लीला है नारण को कह रहे है शंकर जी को देखो दूले को देखो बैल पर बैठा हुआ लेकिन उल्टा बैठा हुआ लोग अगुण नबैठा शंकर भगान पिछुण नबैठा हुआ हाँ कैन बोली है बोले ना थोड़ा सीधे तो बैठ जाओ बोले ना ना ऐसे ठीक हूँ क्यों देखो भाई घर में सबसे बड़ा मही था मेरी मेरी साधी हो रहे मेरा विवाह हो रहा है अब घर को जो बड़ों आदी मों तो जिम्मेदारी होने नहीं कि कुछ ना कुछ तो मैं सबसे बड़ी जिम्मेदारी है मैं उल्टों यह मुझे से बैठ हूँ कि मैं दिखाण नोगे पिछाड़े विटकी सभी मैमान आओना की नहीं होना एक एक करी पहुंच आज अंदर सब यह को कोई भरोस हो नहीं है पॉंच देवताह उने देखा देवताह बड़े स्वार् देवताओं ने सोचा आपस में सला करने लगे अए सुनो सुनो भाई यह अगर ऐसी बरात के साथ हम जाएंगे चाय ना पाने कुछ नहीं मिलने हो अगारी देखा भूत ना चुना के स्वागत हो लूँ देवताओं सलाह करी और के करी अपड़ी सेना अगाड़ी सबसे गाड़ी पूछ इंद्र वरुण कुवे नारेण कि सवाजी विया गाड़ी ब्रह्माजी विया गाड़ी खिस्की छोड़ा वली दूला ऐजालों कोई बात ने हम पॉंच जोलत हो सब के सब बाराती आगे और अब दूला समसे पीछे अब संगर भगवान सीदे बैठ गे वोले हां अब ठीक है बाती आगे-आगे चल रहे और मैं पीछे-पीछे पीछ घजब की बात है दुनिया में ऐसे बरात कभी नहीं आई होगी जैसे शंकर भगवान की स्थी है नारज जी ने कराया था रिस्ता नारज जी बिचो लिए थे अब जब बारात आई स्वागत द्वार पर हिमाले के सभी लोग खड़े हैं माला लेकर के स्वागत के लिए कि बारात आईगी और हम स्वागत करेंगे यह माले की पत्नी मैना चतपर खड़ी हैं नारज जी भी खड़े हैं कि देखो देखो सुनो नारज यहीं पर रहना और मुझे बताना की दूला कौन है ठीक है नारजी में खड़े हैं स्वागत करने लोग खड़े हैं अब जो स्वागत करने लोग खड़े हैं ब्रहमाजी की सवाजी निकली, ब्रहमाजी का स्वागत किया, मैंना बोली यही दोले हैं, नारजी ने का नहीं यह तो बुड़े बावा ब्रहमाजी हैं, विधाता हैं, अच्छा अच्छा, निकले, इंद्र आए अपने परिकरों सहीत, इंद्र को देकर मैंना बोली अच्छा यहीं दोले होंगे बोले नहीं नहीं देवी ये तो देवताओं के राजा है इंद्र का भी स्वागत वरुण आए वरुण का भी स्वागत हुआ अब भगवान नारेण आए है अपने समाज सहित भगवान विश्ण के रूप को देखा मैंना बोले नाराज जी मुझे रगता है यही दूले है पक्का यही है ना आए नाराज जी बोले नहीं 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 मैय यह तो भगवान नारैन है लक्षमी पती है अच्छा अच्छा यह भीनुह के लेख या फ्री Mr. कि बढ़ा और भूद बड़ा खतरनाग कई की हटी हटी दिखेने मांस ने दिखेने और कई को अब रूप छावी सरीर तो यह पिशाल कई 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 शिरेई नी मुंद नीची आती पहर दिखेना केवल और कई कई शावी सरीर तो हजारों सिर्थ झायों के अर्क है कि तॉट छो जेवा गुए तो ल मुत्अन आए अब भलाव ור्रड़ीए तक बच्च लोह सबसे पहले घर जाएक सीधा दर्वाजा बंद करी बैवावन पुछी क्या वे दिखी बराद अरे बोले पुछो मत ऐसी बराद कि बैर निकले हाज आज बरातरी एक्ट मोट है कि है सारा भूजी भूजी तंचार व्यार कपाल भूशन रख तुसिदार जी कहते हैं राम सेत्मानस में बराद गौं का बालक वोना बच्चा वोना अबना बैवावु ते अरे वह करता धन्य भाग वहला जो ही बरात का गर्शन कर लो हाज अन्य था हाज तो बस मोट है इस अब स्वागत भी कने कन थो आप माला डाला तो कई कर डाला बता जैका दस दस विस विस हजारों सिर्व कतिमाला गुए अज एका सिरे नहीं अब करने डाला माला स्वागत कर दार रहे खड़़़गा आए भगवान शिव मैना ने पूछा कि ये कौन है ये ब्राती है क्या नारच जी बोले यही तो दूले है और मैना भी होस ये दूला पानी-पूनी छड़ता होस में आई ए नारच तेरा क्या पिगाड़ा था मैने जो मेरी बेटी से इसका रिस्टर्च ये दामाद बनेगा ह जिन्द के खराब कर याली मेरी बेटी की राजा की बेटी और यूदू यूदू यूबद खूब भलो बुली नारच जी तो घर बसी नहीं लेकिन तो अनुद्ध मेरी बेटी को घर भी बिगाड़ा था लिए पहली पसे वास है बदात को ठैराया लोगों ने जो बच्व अनुद्ध मेरी आव जो जान खान खान खालाय ओ अब जो तो दिखें लिए अनुद्ध पतल धरे अव जो ने दिखें लो बिच मांगाली जगा पतल बांडरा जोजी आचा यह मांगाली छोडी जगा अगाड़ तो ने उबोओ ए एक हैंपे रहा है अवए एक पतल थरे तब तक हैंके बाज़ एक नहीं दो हैं यह मेरा दोस्त दोस्त भी बैठा हुआ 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 कैसी अगवानी हुई होगी हिमादेव नारजी ने शंकल जी को का है महादेव यह लीला बंद करो से दिसाधे रास्त विवा करो अचुछा सुनिस्ता वह हो बिगड़ जा विदी विदान से शुरका विवासत पारवती जी के संग किया प्रेम से बोलते हुए बोलिये शंकर भगवान की जे पारवती मया की जे आगे चतुर्थ इसकंद में ही मनु के पुत्रों प्रियवरत और उतानपाद की कथा है जहां दुर्वजी का परसंगाता है पांच वर्स के बालक दुर्व को भगवान ने दरसंद दिये हैं यह कथा चतुर्थ इसकंद में दुर्वजी के वंस का वर्णन है जहां पृत्व हुए है भगवान के अवतार पृत्व ने पृत्वी की रक्षा करी अनेक और आगे प्राचेन वर्ही का प्रसंग है जहां रुत्र गीत नामक सिख भागवत में शुकदेव जी राजा परिक्षत को यहां प्रसंग स्रवन कराते हैं मनु के जेश्ट पुत्र प्रियवरत की कथा है जहां प्रियवरत राजा वने और प्रियवरत के अपने रथन को जब इस प्रिथिवी पर चलाया तो प्रिथिवी के साथ कुपड़े हुए जो साथ दूइप कैलाये जंबू पलक्ष सालमली कुषक क्रौंच साख पुषकर के साथ दूइप वने इनी प्रियवरत के वन्स में राजा वने हैं भरत जिनके नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा तीन भरत हुए हैं एक यह प्रियवरत के वंस में भरत दूसरे महा भारत वाले शकुंटला पुत्र भरत और तीसरे हैं रामजी वाले tenी सबसे प्राचीन जो भरत हैं यही हैं भागवत कथा वाले राजा भरत इनके नाम पर हमारे देश का नाम भारत बढ़ा बोलिये भारत माता की जिर राजा थे बाद में ये रिशी बने हैं और एक मिर्ग के सावक के चक्कर में फस गए अंत समय में उसी का ध्यान रहा तो दू यहां मिर्ग सावक बने फिर उस योनी से छूटे ब्रामन के यहां इनको जन्म मिला वहां नाम बड़ा जड़ भरत बिल्कुल मूर्ख होने का नाटक करने लगे भगवान पिछले दोनों जन्म मैंने यूहीं बिता दिये मोह माया में अब नहीं बिताओंगा अब तो भग यतनी मंत्र तक याद नहीं किया कुछ चूर पकड़ करके ले गए बली देने के लिए जड़ भरत को मोटे ताजी जड़ भरत जी को देखा और चलो इसकी बली देंगे मा काली को तो वहां जैसे बली देने लगे मा भगवती ने रक्षा करी है भरत जी की मा भगवती ने कभू के भक्त की रक्षा करी है मन लगीगे मेरो मा का भवन मा मैं भी ओंदू मैं या तेरी सर्म देखो समय तो बहुत आगे चला गया है हम कथा में बहुत पीछे है बजन करेंगे फिर दो चाल मिनट में सीधे दसम इसकंद में जाएंगे तो आएए मा भगवती को मना यहाँ पर मा काली ने जड़ भरज्जी की रक्षा करी है तो हम सब की रक्षा करने वाली वही आदिशक्ती जगदंबा है प्रेम से चलें उसके धर पर और वानी से उसकी गुणानु वादों का वर्णन करेंगे मन लगेगे मेरो मा का भवन मा मैं भी ओंद मैया तेरी शरन मा मैं भी ओंद मैया तेरी शरन मा मन लगेगे मेरो मा का भवन मा मन लगेगे मेरो मा का भवन मा मैं भी ओंद मैया तेरी शरन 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 मा बड़ा बड़ा फूलोन मया हार मैं बड़ो लो बड़ा फूलोन मया हार मैं बड़ो लो अपड़ा हाथोन मया त्वेते मैं सजो लो मन लगीगे मेरो मा का भवन मा मैं बड़ो लो मा का भवन मा मैं बड़ो लो तेरी शर्मा अहां मैं बड़ो लो मैं बड़ो लो करदे शर्मा फूलोन मा का भवन मा राव लो मैं बड़ो लो बड़ा बड़ा फूलोन मया मुकुट मैं बनो लो बड़ा फूलोन मया मुकुट मैं बड़ो लो मन लगे के मेरो मा का बड़ा फूलोन मया मैं बी ओंदो मैं आ तेरी शरण मा मैं बी ओंदो मैं आ तेरी शरण मा मैं बी ओंदो बड़ा बड़ा फूलोन मैं बी ओंदो बड़ा फूलोन मया तीका मैं बनो लो अपड़ा फूलोन मया मा तमा सजो लो अपड़ा फूलोन मया मा तमा सजो लो मन लगेगे मेरो मा का भवन मा मैं बी ओंदो मैं आ तेरी शरण मा मैं बी ओंदो पिया तेरी शरण मा मैं बी ओंदो लो अपड़ा फूलोन मा तेरी शरण मा तेरी शरण मा तेरी शरण मा बड़ा फूलोन मया पायल में बनो लो अपड़ा फूलोन मया पायल में बनो लो अपड़ा फूलोन मया खुट्यू मा सजोलो मन लगीगे मेरो मा का भवर मा मैं बोलोन मा मैं बी ओंदो मया तेरी शरण मा मैं बी ओंदो मया तेरी शरण मा मन लगीगे मेरो मा का भवर मा मन लगीगे मेरो मा का भवर मा मन लगीगे मेरो मा का भवर मा मैं बी ओंदो मया तेरी शरण मा मैं बी ओंदो मया तेरी शरण मा मैं बी ओंदो मया तेरी शरण मा पुली जगदम में मया की जै भरत जी महराज की जै भारत माता की जै हर हर महा तेरी शरण मा इसलिए हमारे देश का नाम इस भुमी का नाम भारत पड़ा और भारत माता क्यों कहते हैं क्योंकि भगवान ने जितने भी अवतार लिये हैं इसी भारत भुमी में लिये हैं अमेरिका मन नहीं आई भगवान न कभी इंगलेंड मा आई केवल भारत भुमी मा आई ये वज़े से भारत माता अमेरिका माता कीज़े कोई बोलता है कोई नहीं बोलता है क्योंकि भारत भूमी ऐसे भूमी है कर्म भूमी है जहां भगवान स्वयम आते हैं कर्म करने के लिए कर्म प्रधान अभिश्वर चिराखा जो जस करें सु तस पल चाखा अच्छा कर्म होगा स्वर्ग मिलेगा बुरा होगा नरक मिलेगा पांच्वे सकंद में जो सुगदेब जी यह सब कहा तो छटे सकंद में अजामिल की कथा सुनाई कि कितने से बड़े से बड़ा पापी भी क्यों नहों ये दिवाई एक बार भगवान का नाम ले लेता है तो वहाँ पाप से मुक्त हो जाता है यही भगवान के नाम की महिमा है कल्योग केवल नाम अधारा सुमिर सुमिर नर उतर ही पारा सांते से बेठो है अजो मैमान लोग ओने लगा रास्ता मंग छे ना इव जैसे में भी थोड़ा इंतजार करना हो जो चिंता नकरे गड़ी देखनों में तीन बजनवारी तैन संद्र जाए मैमान जो आदा रास्ता मंग बाई बरात शे अभी आप अन्सूने करने बरात मंग कभी वैसा अगरा अजामिल की कथा सुनाई छटे इसकंद में अजामान माया में जो मिला हुआ है उसका नाम अजामिल है अंत समय में अपने पुत्र नारायन को पुकारा तो नारायन नाम पुकारने से भगवान के पारसुद आये हैं अजामिल की रक्षा करी यम के दूतों से और यहां पर भगवान ने अपने नाम की महिमा बताई शुकदीब जी कहते हैं रायन भगवान के नाम की बड़ी महिमा है भगवान के नाम की और भगवान के चरण की ये दोनों की बड़ी महिमा है चरण पादुकाओं की भईया चरण पादुकाओं की महिमा देखो भरत जी घाए थे राम व्लन वन में लेकर नहीं लाये वापस लोम गश कोसा ने की चरणपादूकाइं ना थून कब बड़े जहां चरणपादूकाइं रहते हैं वहां गयती कर आगति दिन פה चल करके जाना पड़ता हो तुम्हारे सब्सक्राइब खोली ना बैर तो चलन पादुकाइब नहीं उन्हें तुम्हार पर लोगा देखा इतना बड़ी महिमा चलन पादुकाइब और जक्मा खौल दातकि मारली कुमार तुम्हार इतरा नहीं पिंग धरी नहीं कि बोली हें माँप देर नहीं का मिली कि इस जखमाफोल अवक हिमार्फ तब तक जब तक तक तुम नहीं गए बिल्कुल नी चल दी जान दी नी हाँ अगर कोई जाओ है को लेजान वाल तक फेर पांसो रुपे की तो होली होली मैं मत बुल सोवाई और डारी भूटो अर चरण पादो का मना भी करने अरे मैं नी तेरो लेकिन जो बड़ा सिना ना तुई छेंड़ डारी खुटो और चल दे इन चली भी जान दे लेकिन आफ कही नी जान जान प्रतिशा की और दूसरा है नाम भगवान का नाम स्रिष्ट है भया हमारा तुमारा नाम कुछ बी नहीं है बेकार है सब का नाम नाम है तो प्रमात्मा का है जो नाम उद्धार करता है इन्हों न सोचाएंगे बोले हमारों बढ़िया नो नी और हैंक को बढ़िया नो चो या ते को बढ़िया नो नी अमारों बढ़िया नो से कोई मतलब नी साथ नाम से मतलब है तो भगवान के नाम से मतलब है थंधन पाल कईनौ तो थंधन पाल मैं तो न फाद अवके गड़颅ज्च करण दा लोग आद आस था अरे उडरे काडन ब आफल की गोर्टिगत काड़ू बेन नर्ग अबलोड बूद्र भाकई तक पनद अवर नौई बड़ी जराए और अब आण आज नो चेंज करा पड़ों किले करने नो चेंज बेकार नो क्या रखी तुम्हारा बेवाव नो बड़ी ऐसो नो रखा दिकत क्या वाई तो है नो में रूम दिकत तो महीं हों जी लोग बला ठंधन पाल की घरवाद जाड़ें बता क्या नो बाते नहीं करो अज बेवाद बाते नो बड़ी तो नो चेंज करा यह फिर मैं घरवाद नी रणे आज आज जान दो आपड़ा मैं अज लोग परेशाने करता हंसदा लोग आज बड़ो खतरनाक तो ठंधन बाद वेन बोल जान दिया पड़ा मैं जेकर मैं नो नी बदन बैवाद उरक्यों नो राज बदन वैने उठाई जोला पैक करी अपड़ा आज नी में घर में रणे अगर नो चेंज नी करें मैं तो जाने खातर चल दिन रास्तमा मिली एक नो नी लगड़ी थे इकठा करने लगड़ी इकठा दे करने ताकि लगड़ी बेची कुछ थोड़ा वोथ पैस अपूसा मिल जाओ गर की खातर खान पेना करता है गुजारू कर थे लगड़ी बेची कि आवे इन पुछी की तिरुनों क्या बुले लक्ष्मी नो लक्ष्मी अर घर में खानक ने थोड़ा हॉरा गाड़ी चली एक आदमी बैल गाड़ी पर बुसु उन बुसु वोसा बोला जाता है अब बुसु लिग और जानों तो कि बेचन वेन पुछी बगड़ी तिरुनों क्या बल धन पाल ब अधन पालर भुसे बहिए चनैं सबुसर्प 1200 सत्रारा है बंसा बेच है अ daha जीवनीयापन कर रहा है बुसा बेच करके हैं थोड़ा हारा गाड़ी चली तो वक्रश दो कि सव यात्र थे जाने हमिर्थ ओज गयूंग है कि तो मिन आ शो मोत्रान थे जाने सम्सान की तरह अभा वें पूछो बल कह यीनिकी मिरिट्यू है अमर सिंह के अमर में आ असे नीगे अगाड़ी वापसएगी घहर ठंधन पाल जी पुझत आब के लिए आई नो नी में बदन ले अरे बले छोड़ो मैं दिख्या लिए नो सी कुछ नी वोन अगर नो सी कुछ वोन दो तो क्यो लक्षमी हूँ लाखड़ा बेश थै लकड़ी पीने लक्षमी भूस धोई धन पाल अमर सिंग भी मर गए तो भलो में रो ठंधन पाल थंधन पाल ये बड़िया इसलिए नाम है तो परमात्मा का है जहाव उसके नाम में बड़ी तागत है जो काम रामजी ने नहीं किया हुआ काम आज भी नाम कर रहा है नाम की महीमा छटे इसकंद में गाई इंद्र प्रभ्र महत्याले के उसका प्रसंग सुनाया है सब्तम इसकंद में परिक्षत को शुकुदेव जी नर्शिंग अवतार की कथा सुनाते हैं जहां हिरन कश्यकुने भगवान से बैरठाना तपस्या की अजर अमरता का बरदान मांगा घर में चार पांच पुत्र हैं जिन में एक हैं प्रलाद कयादू के पुत्र हैं जो भगवान के परंभक्त हैं भगवान में प्रलाद की रक्षा के दिए खंबे से प्रगट होकर के आधा रूप नर्गा और आधा रूप सिंग का धारन करके निर्शिंग बनकर के प्रगट होए बोलिये निर्शिंग भगवान की जै और प्रलाद की रक्षा करी हिरन ने कश्योगू का उद्धार किया है अश्तम इसकंद में त्रिकूटा चल परवत पर एक हाथी रहता है गजेंदर इसका नाम है जिसके पैर को ग्राहा ने पकड़ा है जल में खींच रहा है उसने भगवान को पुकारा गजेंदर मोक्ष नाम से सुन्दर प्रसंग है अश्तम इसकंद में इसकी चर्चा करी है भगवान आये और उसे गजेंदर को ग्राहा से मुक्त किया है दोनों का उद्धार किया अश्तम इसकंद में ही समुद्र मन्थन की कथा है जहां समुद्र मन्थन की आ गया जब प्रलाद जी के नाती राजा बली बली देत्यों के राजा बन गया बली बली ने श्रुग पर आक्रमन किया देवताओं को प्रास्त कर दिया देवतागन भगवान की शरण में गई क्या करें प्रभू बोले अब तो देत्य बल्वान हो गए हैं ऐसा करो थोला सलाम सुवरा करो दोस्ती करो राक्शों से तो देत्यों और देवताओं की यहां पर संदी होई हैं सला बने आपसमा कैसी सला बने इन बच्चों को यहां से ड़ा चलो पिछे जाओ एई भाई आप इधर जादा यह हला मत करो यह आइधर देदो परने जी को या इधर देदो देवताओं और देत्यों ने संदी की सला करी की देखो देवता बोले देत्यों से कि भाईयों हमारी बड़ी माता के तुम बेटे हो और हम छोटी के हैं हम आपसमें भाई भाई हैं और फिर भी लड़ते मरें क्यों धनसंपत्ति के लिए क्यों ना आपसमें सला करा देत्यों ने का आगई हो स्ठिकाने आज हमें बड़ा भाई बोल रहे हो बोले हाँ हाँ बिल्कुल आप बड़े हो बड़ी मा के बेटे हो ना क्यों लड़े हम आपसमें सला करते हैं छोड़े चक्तर समुद्र मन्थन करेंगे अम्रित निकलेगा और सभी पीएंगे अमर हो जाएंगे आमेशा लड़ने मरने का जंजटी ही खतम कोई नहीं मरेगा आपसमें देत्यों ने का हाँ अब आ गई होश्ठिकान का सर्प मूसक वत्संदिकरी कैसे सर्प मूसे की जैसी दोस्ती एक पिटारी थी सपेरी की पिटारी होती है जिसमें सर्प बंद होता है उसमें गलती से एक मूसक बंद हो गया चुहा और वहां सर्प जी भी पहुंच गये शर्प तो पहले से थी उसमें पिटारी में गलती से चुहा पहुंच गये अब जैसे चुहा बीतर पहुंचा देखा तो वहां बैठे नाद चुहे ने का अब तो मैं गए यहां तो काल बैठा खा जाए सरप ने देखा खाना तो था भोग तो लगी थी लेकिन इसे खाऊंगा तो बीतर ही फसा रहूंगा क्योंना अपना थोड़ा काम बनाओ जैसे चुहे को देखा सरप ने तो कहा मामा जी प्रणाम चुहे ने का मैं कब बटी बढ़ी मामा अरे बोले आज बेटी अभी बेटी आप हमारे मामा और मैं तुम्हारा भांजा चुहे ने का अच्छा आज तक तो सत्रुता थे दुस्मनी थे ना ना अब नी आज बेटी मामा भांजा दुई चुहा बड़ो फूस होएगी साथ चलो कंसे कम आप तो रिष्टदारी निवाएगे हैं हमसे दुस्मनी नहीं रखी शर्प बोला देखो मामा जी हम दोनों विपत्ति में हैं दोनों भेतर फसे हैं क्यों न एक दूसरी की साहता करें और बाहर निकल चले स्वतंत्र हो जाएगे हाँ हाँ भांजे बोलो क्या करना है शर्प ने का मामा जी आपके बड़े नुकिले दांत है अपने दांतों से इस पिठारी को काटो रास्ता बनाओ बहर जाने का दोनों चले जाएगे चोहे ने का जी भांजे जो आगया काटी महारा नुकिला नुकिला दांतों अब जनी वैरोनों को रास्ता बढ़ी भांजे रास्ता बन गया है चलो बहार अच्छा मामा जी बना दिया रास्ता और मारा छपटा चुहे पर और भीतर मामा जी बितर ऐसे ही दोस्ती करी है आज देत्यों से के संग देवताओं ने समुद्र मंध्र में करेंगे अम्रत निकलेगा और सभी पीएंगे अमर हो जाएंगे देत्यों ने का बड़ी अमौका है ठीक है वासुगी नाग को रसी बनाया मंद्रा चल परवत को मतानी बनाया कच्छब भगवान अवतार धारन करके आये मंद्रा चल परवत को पीठ पर थामा वासुपी नाग को रस्सी बना करके एक तरफ देवता लगे दूसरी तरफ देते लगे समुद्र मन्थन किया पर्फम विस निकला विस वगवान से बने गरन किया काम धेन निकली तो रिस्टियों को दी है दनस निकला चंद्रमा ने धारन किया लक्षमी जी प्रगट हुई समुद्र की पुत्री के रूप में तो भगवान को वरन किया बोले लक्षमी नारायन भगवान की जे अम्रत निकला है अब जैसे अम्रत निकला सो जगडा सुरू हो गया पहले हम पीएंगे पहले हम पीएंगे ये तो गरवर हो गई धनमंत्री भगवान अमृत कलस लेकर आए जब जगड़ा होने लगा छीना जप्ती होने लगी तो इस छीना जप्ती में अमृत कलस की बूंदे कुछ धरिती पर गिरी चार जगा पर गिरी और जहां पर वो अम्रित की भूंदेगिरी वहीं पर अब कुम्ब लगता है कुम्ब मेला जिसमें हरिद्वार प्रियाग उज्जैन और नासि जोतिस के अनुसार उस तिती में वहां पर कुम्ब का मेला लगता है वहां उस समय अम्रित सुरुब होता है वह जल चीना जबती जब होने लगी भगवान ने मोहिनी अवतार धारन किया और सुन्दर पायल बजाकर के चमचम करती हुई जब मोहिनी आई है देटेगन मोहित हो गए लाइन लगाओ मैं पिलाओंगी अपने हाथों से वावा ठीक है तुमारे हाथों से अम्रित पीने को मिले तो इसमें क्या क्या भागे हमारा है देटेगन बैठे पंक्तियों में देवताओं को भी दूसरी पंक्ति में बिठाया मोहिनी को देखने के चक्र में देटेगन मोहित हो गए और महाराज देवताओं को भगवान ने महिनी रूप धारण करके अम्र पिलाया राहू समझ गया ये भगवान का छल है सुरे चंद्रमा के बीच में बैठ गया थोड़ा सा अमृत उसने भी पी लिया इसलिए अजर अमर हो गया सिर काटा लेकर फिर भी नहीं मरा राओ और केतु दो ग्रह बन गए अम्रित पी करके देवतागण अव तो बलवान बन गए दैत्यों को मारा हरा दिया राजा वली को भी मार दिया स्वर्ग पर अधिपत्य जमा लिया लेकिन यहां शुक्रा चाले जी ने पुना हां अम्रित संजीवनी मंत्र से देत्यों को जीवित कर दिया आर राजा वली के पास जाकर के कहा कि असमेद यग्य करो नर्मदाद अदी के तटवर राजा वली यग्य कर रहें सोवा असमेदे की चल रहा है इंद्र को खत्रा लगा देवताओं की माचिंचत हुई अधिती आर फालगुन मास में पयोब्रत किया गर्व में भगवान आ मामन भगवान ने जाकर राजा वली से तीन बग भूमी मांगी राजा वली का सब कुछ हरन किया है कथा आप जानते हैं और आगे देवताओं का कारे सिद्ध किया राजा वली को नहीं मारा बलकि देट्य लोक में भेजा और कहा कि अगली बार तुम मनमंतर में मनू बनोग ऐसा आदेश दिया है आगे मत्सेवतार की कथा है नवम इसकंद अप्रारंग हो रहा है जिसमें बारा अध्यायों में राम कथा और बारा में कृष्ण कथा है तो सूर्य वंस में भगवान आए नारण, नारण की नावी से कमल, कमल से ब्रह्मा, ब्रह्मा के पुत्र मरीच मरीची के पुत्र कश्चब और कश्चब लिश्ची के पुत्र है सूर्य यहीं से सूर्य वंस प्रारंग हुआ है आर सूर्य वंस में ही नवग होये, नावाग के अंबरेश होये, बड़े भक्त हैं भगवान के इनी के वंस में एक्ष्वाकु होये हैं, एक्ष्वाकु के वंस में मानधाता हो एभी हैं सगर के साट जार पुट्र कपिल मुनी के स्वराप से भस्म हो गए थे गंगा जी आएगी इनका उतार होगा इसले राजा सगर की तीन चार पीडियोंने मा भगवती गंगा जी को लाने के लिए आराधना करी है ब्रह्मा जी की और भगीरत ने भगीरत प्रियास किया और गंगा जी को प्रथिवी पर लाए हैं और मा गंगा चलकर के भगीरत के समक्ष आई संकर भगवान ने जटा में समाया है और जटा से होते वे गोमुक से होते वे आगे आगे भगीरत पीछे पीछे गंगा जी गंग हो गए और परभ्रम्य के धाम को चले गए बोले गंगा मैं आगा कीजे सब का जो ठिकाना है अंत में गंगा का किनारा है ये गंगा का किनारा है खिलोने साथ बचपन तक जवानी बस रवानी तक सभी अनुभव भरे किस्से बुढ़ापे की कहानी तक जमाने में सहारे हैं सभी बस जिन्दगी भरके मगर ये जिन्दगी के आखिरी पल का सहारा है ये गंगा का किनारा है धरा के पापतार नहित प्रक्ट की कोख से उतरी सगर के मुक्तिगामी बंसजों के शोक से उतरी भगीरत के अखंडित तपजनित आलोक से उतरी अमर सुर देवताओं के परम ध्रवलोक से उतरी किनारा ये स्वयम शिवने जगत हित शीश धारा है ये गंगा का किनारा है शिवालिक से धरा को धन्य कर हर द्वार तक आई हमारे मां हमारे लोक के सुईकार तक आई तपस्वीराम के चरणों चड़ी उपहार तक आई गले मिल कृष्ण यमुना से ये संगम पार तक आई बनारस में इसे शिवने पुनाह जी भर निहारा है ये गंगा का किनारा है इसी के तट हो ये जागत हमारी चेतना के पल इसी के तट प्रकटता योग आयुर बेद वाला फल हमारे बेद में गुन्जत इसी जल की सहज कलकल शफत की अंजुरी में भी यही संकल्प वाही जल अधर परधरा जिसने अधर परधरा जिसनरने सहज बै कुंथ धारा है ये गंगा का किनारा है ये गंगा का किनारा है, ये गंगा का किनारा है, सुरे बंस में गंगा जी आई रहे हैं, बाव से एक बार जे जेकार करें, बोले गंगा हुमिया की जे बागी रत के बंस में आगे चलकर खटवांग हुए हैं, खटवांग के दिरगबाव, दिरगबाव के रगु, रगु के अज और अज के हुए महारा दशरत, जिनके तीन पत्निया हैं, अयुद्या नरेश हैं, और संतान नहीं थी, इसलिए पुत्रिष्टी ये किया है, अग मध्यान दो पहर का समय, आहां प्रभू प्रिगट होने वाले हैं, देवतागणों ने अयुद्या के आकास में आकर के भगवान की गरभस्तुती करी, और दर्शन कर रहे हैं, देवतागण वापस गए, और यहां मध्यान काल में, आईए, तुलसी राजे लिखते हैं, रा बीजिते हरी परीटा, नौ मीती थी मैं दो मासे पुनीता शुकले बाग्श अबी दी थी हरी परीटा नव मीती थे मैं दो मासे पुनीता शुकले पाक्षे अभी जिते हरी पीता शुकले पाक्षे अभी जिते हरी पीता माध्य दिवसे अईरू शीते नगामा माध्य दिवसे अईरू शीते नगामा पावन काल लोग विष्रामा पावन काल लोग विष्रामा मंगल भवन अ मंगल हारी मंगल भवन अ मंगल हारी रबहु सोदस रत अजर विहारी रबहु सोदस रत अजर विहारी स्री राम जय राम जय लाम स्री राम जय लाम स्री बोलो स्री राम जे राम जे जे राम सभी बोलो श्याम तभी आएंगे जब राम जी को मनाएंगे स्री राम जे राम जे राम जे राम कर देरा नियर रहा की छुम कर दोfound हो शीर अम्हे घराम गचे जिए आर मैं Meer तोन्हें हू श्री राम जे राम जे जे राम जे राम जे राम श्री राम जे राम जे राम जे का नाम लेकर ही राम कथा को परणाम करते हैं दो ते नद्यायों में हैं लेकिन यदि राम कथा में चलेगे तो महारा नो दिन भी कम पड़ जाते हैं इसलिए हनुवान जे की जे का राम जे का स्रिश्ट पात्र है राम कथा का और फिर हम कृष्ण कथा में चलेंगे गोकल में बाउसे कहिए ज़रा बोलिए हनुवान जी महारा जे की जे दोनों हाथ उठाओ ये किसी पार्टी का नारा नहीं है ये राम जी की पार्टी का नारा है ठीक है तो दोनों हाथ उठाकर बोलो हनुवान की इतरहार जे शिया राम जे शिया राम अपने मंदर में बिराजमान होते हुए हम देखेंगे इसलिए ज़रा दोनों हाथ उठागे गहो जै शिया राम जै शिया राम बुलि राम चंद्र भगवान इत्टी जै तो राम जी की कथा को प्रणाम गुरु अरथे त्यक्त राज्यो व्यचरदन वनं पद्मपरप्याम प्रियाया पान सपरसाक्षमाप्याम भिजित पतरुजो योहरेंद्रानु जाप्या वैरोप्याशोरपणक्याप्याप्याविरहरुशा रोपितब्रु विज्रिम्भः त्रस्ताविरबद्धसेतु खलदवदाहना कोशलेंद्रु वताना राम कथा को प्रणाम आईए चंद्रभणस में चलते हैं जहां श्याम आए नारण किनाविशे कमल कमल से ब्रह्मा ब्रह्मा के पुत्र होई अत्री के नेत्रों से चंद्रमा यहीं से चंद्रभणस प्रारंब हुआ है और चंदरवंस में यईाती हुए यईातो का विवहा सुक्राचार के पुत्रे देवी आने से वा दो पुत्र होई एक यदू और दूसरे तुरवसव यदू से ही यदू वंस प्रारंगु हुआ और उसी यदूवंस में वसुदेव की साथ पतनियां पौरवी, रोयनी, बद्रा, मदिरा, रोचना, इला और देवकी, देवकी के संग जब विवाव हुआ, आकास वानी हुई कंस ने सुनी, तो देवकी को कारागार में डाल दिया, उसी देवकी के आठमें गर्व में भगवान आये हैं, अवतार रहरन करके, और महराज कारागा को मुक्त किया, और जब जरासन्द ने मतुरा परा कर्मन किया, विद्या अध्यन करके भगवान द्वारिका में पहुँचे, 16,108 विवाव हुए हैं, और बड़ा वाली परिवार है भगवान का द्वारिका में, समस्त कर्थिवी का भार दूर करके और भगवान, तब जनम भी हो गया, परिक्षित देख रहें, कुछ और बोलेंगे, लेकिन चुप हो गए, गुरुदेव हो गई का था, अच्छा, अब तक बड़ी लंबी लंबी लगा रहे थे, और जैसे बारी आई खर्शनी की, तो दो मिनट में सुना दी, नहीं नहीं गुरुदेव, मु मेरे दादा, पिता, महा, पांडवों ने महा भारत के युद्ध में विजय प्राप्त करी, मैं उनकी कथा को विस्तार से सुनना चाहता हूँ, तो सुगदेव जी ने कहा, राजन पहले खा पी लो, चार दिन हो गए, तुमने अन जल गरहन नहीं किया है, कुछ खा लो, कु तब सुगदेव जी कहते हैं, सुनो राजन, द्वापा लुक का समय चल रहा है, पितिवी पर बड़े बड़े दुस्त आकरांत पैदा हो गए, पितिवी पर भार बढ़ गया है, पितिवी ने जब भार देखा, अपने उपर तो गव का रूप धारन किया, और देवताओं कि शरण में गई, देवताओं को संग लेकर, ब्रह्माजी के साथ पिर्थवी, अक्षीर सागर के तटवर गई और भगवान को पुकारा, पुरुष हा, पुरुष शूक्ते नह, पुरुष शूक्ते से भगवान के स्तुती करी, आकास्वानी हुई जो ब्रह्माजी ने कि हे ब्रह्माजी, वसुदेव अग्रह साख्षा, भगवान पुरुष परह, जनिश्यते तत्रियार्थं, संभवन को सुरस्त्रियाह। ब्रह्माजी ने सबको सूच ना दी है, गव को भी वापस विजा प्रथवी को वापस सान को ना दी है, देवतागन वापस लोटे, द्वा परिपका समय चल रहा है, और यहां मतुरामी सुरसेन का राज्य है, वसुदेव जी का विवहा देवकी पुत्रे देवकी से हो रह है, विदाई का समय है, तो चचेरा भाई कंस जो देवकी का है, अपनी बहन को विदा करने के लिए जाने लगा, आकास वाणी होई, हे दुष्ट कंस, जिस देवकी के रत की डोर को तू आज हाथों में लिए है, उसी देवकी का आठ्वा गर्व तेरा काल होगा, जब ऐसी आकास वाणी सुने, कंस घवर आया, रत की डोर छोड़ी, तलवार निकाली देवकी को मारने के लिए, वस्तुदेव जी ने हाथ पकड़ा, क्या करते हो राजने, अपनी बहन को मारू, अरे बोले इसकी पेट से मेरा सत्रु पैदा होगा, इसे ही खतम कर मैं तुम्हें सौंप दूँगा, लेकिन इसको छोड़ दो, वस्तुदेव जी के बचनों पर कंस ने विश्वास किया, कारगार में डाल दिया है, नारजी आगए, पहला पुत्र हुआ देवकी का, तो कंस ने छोड़ दिया, उसको ये तो पहला है, मेरा काल तो आठवा है इसने क्या भिगा दा, नारजी आगे भड़काने लगे कंस को, ए राजन, आकास बाने का भरोसा नहीं है, कहीं आठवा ना आया हो, पहला हो इनको, ये देवता लोग स्वार्दी है, इन देवताओं कर भरोसा मत करो, पता लगे वो आठवा पहला आया हो, गया है कंस गारा साथमें की बारी है सेश अवतार, जो पूर्व अवतार में लक्षमन थे सेश अवतार, अब बड़े हो करके आ रहे हैं, तो महराज भगवान ने कहा, कि ये मामा जी तो इसको भी मार देंगे, जब साथमा गर्व देवकी को है, तो अपनी माया को भीजा भगवान ने, माय ये जो ट्रांस्प्लांट का कार्य है न तो उसे चल रहा है, अब तो विज्ञान कर रहा है, वहां सेशावतार प्रकट हो ये है, बोलिये सेशावतार भगवान की जए, अल्ला मच गया कि साथमा गर्व नश्ट हो गया, कंसने का अच्छाई हुआ, मुझसे एक पाप होने अब आठवी की बारी, सिपायों को आदेश दिया, लग जाओ, कारागार के बहार, आठवा गर्व जैसे धारन किया, तो कंस के कारागार की सोभा इतनी सुन्दर हो गई, मानों सूरे बैठा हो कारागार में, देव की, वसुदेव के जोतर में अंस को धारन करती है, भगव सभूताम नितराम दरेजे, शिपायी लग गए, हटगड़ी बेड़ी पहना दी, कारागार में ताला लगा दिया, शिपायों को का जैसे होगा बता देना, अभी आने वाला है आठवाण, देवताओं ने आकर के गरवस्तुति करी है कि अब प्रभु अवतरित होने वाले ह नौ बार सत्य कहा प्रिष्ण पक्ष, रोहिनी नक्षत्र राम जनम के समय दिन में आये थे क्योंकि सूर्य वंस में आये थे इसलिए जब सूर्य थे तवा आये लेकिन अब चंद्र वंस में आ रहे हैं रात्री को बारा बजे कि तमत्पुतं बालगमं बुजेक्षणं चत्रभुजरूप में भगवान कारगार में प्रगट हुए है बोले चत्रभुजर नारायन भगवान कीजे वसुदेव देवके ने हाथ जोड़े अस्तुती करी भगवान ने कहा कि मैया मुझे नंद के यहां गोकुल में छोड़ दो क्योंकि यहां मामा जी मुझे नहीं छोड़ेंगे और वहां जो पुत्री है माया रूप में उसको ले गए वसुदेव जी ने एक सूप पर रखा जैसे शीष पर धारन किया हातकड़ी बेडियां कट गई तूट गई कारागार का ताला खुल गया सिपाई भी अब सो गए बेचारे ग्यारा बैस तक प्रतिक्षा करते रहेगी अब होगा तब होगा अरे बुले अब होता नही पर धारन है प्रभू अब तक आकास निर्मल था लेकिन अब बारिस होने लगी मंदम मंदम जल धरा क्यों हो ये बारिस बादों के महिने में मतुरा में बड़ी गर्मी होती है तो सारे लोग बाहर सो रहे थे अपने अपनी खाट डाल के मतुरा में भगवान ने सोचा ये स बारिस की बूंदे पड़ी और जैसे बारिस की बूंदे पड़ी तो लोगों ने कहा रहे बारिस हो गई चलो घर की भी तर्म अपने खाट फोने चल पीचा भी तर्म राश्टा साथ साब पहुंचे हैं यमना के किनारे यमना में बसुदेव जी ने चरण रखे और जैसे यमना में चरण रखे यमना का जल जो है बढ़ने लगा मेरे आज स्वामी आए है मुझसे मिलने आहा यमना प्रसंद चित हो गई जल का अस्तर बढ़ा गुटनों तक जल था सो वसुदेव जी के वक्षस्तल तक आ गया नाक तक जल पहुँच गया यमना हिलोरे मार रही है भगवान ने का क्या कर रही यमना मुले प्रभु आज आपके दर्शन हो गये है इसलिए आपके स्वागत में मैं प्रसंद हूँ आपके चरणों को छूना चाती हूँ भगवान ने कहा अरे यमना ये उचलकूद बंदकन तु जानते नहीं ये कौन है मेरे पिता और तेरे क्या लगे ससुर और ससुर के सामने उचलकूद अच्छा दे सान्तो जा चरणों को बढ़ाया यमना ने चरणों को इसपर्स किया यमना जल धीरे धीरे कम हुआ शान्त हुआ शेशनाग छत्र हारन कर रहे हैं यमना को पार किया गोकुल में पहुंचे वानन्द की पतनी यसोदा जो मूर्चित है लेकिन निकट एक कन्या है अर उसकन्या को जब देखा वसुदेविजी ने तो माया रूपी कन्या को उठाया अपने लाला को वहां पर रखा और वहां से वापस आए करागार में जैसे वापस पहुंचे हतकड़ी बेडिया फिर लग गई ताले लग गई और माया ने रोना शुरू किया सिपाई जागे कान खड़े हो अले हो गया जब भगवान आते किसी को ख़बर नहीं लग दी अर जब माया होंचे तो पड़ोसी कान भी खड़ा हो जान हो गयो हो गयो और सिपाई ने जागरे के कहा राजा कंस को कंस दोड़ता हापता गिरता पड़ता हुआ महराज लटकता भटकता हुआ पहुँच गया कारागार में देखा तो येक कन्या मेरा काल कन्या लेकिन जो भी हो छोड़ूँगा नहीं और महराज जब पटकने लगा धरती पर तो वहाँ हाथ से छूटी है और हाथों से छूट करके आकास में पहुँची आकास में जाकर अश्ट बुजाधारी दुरगा बनी है और अटहास करती हुई कहती है किम्मया हतया मंदह जाताह खल तवांत कृत यत्रकवा पूरवं सत्र माहिंसी किरपणान विर्था ए दुष्ट तू मुझे क्या मारेगा तुझे मारने वाला कहीं उत्पन्न हो चुदा है कंस घवर आया वसदेव जी के चलनों में छमा मांगने लगा कंस को छोड़ो हम चलते गोकल में वहां पराता काल पांच बज गए बगवान ने देखा कोई स्वागत नहीं कर रहा है सारे सो रहें गोकल के लोग बगवान ने रोना प्रारम किया और जैसे ही रोना प्रारम किया सोधा की नींद में अरे मैं तो बेहोस हो गई मेरा लाला हो गया है तो गोदी में लिया दूद पिलाने लगी तो नंद की बहन नंदा और सुनंदा आई भावी के बेटा हुआ है तो जैसे देखा तो महराज दोड़ करके गई है गोसाला में अरे आपको लाला भयो है तो सुनते ही आनंद से नाचने लगे तो आईए हम भी जांकी का दर्शन करेंगे और खूब जूमेंगे नाचेंगे थोड़ी देर कापी समय हो गया है लेकिन कोई बात नहीं आसानिसे थोड़ी होण दो और फिर भी साथ बड़ा मुस्किल से करा या एमर्जंसी तो समय पर जो समय वलवान का निश्चित होता है उसे समय होना है उगर जाने कहीं जाने तो इसलिए आईए स्वागत करेंगे सभी लोग जांकी का भी दर्शन करेंगे और नंद महुस्व सुन्दर मनाएंगे करेंगे आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो सब जुमेंगे को आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजे कनी आएगे घर ये सोदा मातें बदाई हो आजिन का निया आएगी घर यसोदा मातें बढ़ाईयो आजिन का निया एगी घर यसोदा मातें बढ़ाईयो नंदे गरे आनंदे भायो नंदे बाबातें बढ़ाईयो नंदे गरे आनंदे भायो यसोदा मातें बढ़ाईयो हुई! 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 आति गोड़ा पाल जी जे कन ही हलाल की नंद घरा नंद भयो जेकन ही हलाल की आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो सभी बोलो बोलो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो आजे कनी आएगी घर ये सोदा मातें बढ़ाई हो जवान को हात थोड़ा बढ़ाई हो अज्कड ये सोदा मातें बढ़ाई हो सबी लोग दो मिलर जरा जोमेंगे थोड़ा पीछे हो जाएंगे आगे से खड़े रो खड़े रो बैटना नहीं है एकाना बजदी मुरूली एकाना बिंदा बने लूदी एकाना बजदी मुरूली एकाना बिंदा बने माँ एकाना बिंदा बने माँ एकाना बिंदा बने माँ एकाना बजदी मुरूली एकाना बिंदा बने माँ एकाना बिंदा बने माँ एकाना बिंदा बने माँ एकाना बिंदा बने लूदी मुरूली एकाना बिंदा बने माँ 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 मां एकाना विंदा वने मां एकाना माखने चुरोंदू मिंदा वने मां एकाना माजने चुरोंदू एकाना विंदा वने मां इचे वाले में सब एख़ाओ हाथ खाओ भाई तीछे वाले में सब खाओ ये का नहां को क्यों संग रेंदो हे का नहां को क्यों संग रेंदो हे का नहां ब्रंदा वने मां एकाना ब्रिंदा वने मा एकाना पासुरी बजोंदू एकाना ब्रिंदा वने मा एकाना ब्रिंदा वने मा। हाद रणा संदू हेका ना कोड़ी चरोंदू हेका ना प्रण्दा बने मा हेका ना बनु बनु मा जान दू हेका ना प्रण्दा बनु मा जान दू हेका ना बनु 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 बनु मा जान दू एकाना बजली वो रोले एकाना ब्रंदा बने माँ जो जालत आचे गूरी एकाना बित्ता बने माँ एकाना बजली वो रोले एकाना बजली वो रोले एकाना बजली वो रोले एकाना बजली वो रोले एकाना बित्ता बने माँ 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 हेका ना बेनडा, हेका ना बिप्लावनेवा उहेका ना लीला तेरी नाड़ी झाल झाल